हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल NCRT टूटरियल को उपर और यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास नाइन्थ के हिस्ट्री के चैप्टर नंबर वन को जिसका नाम है The French Revolution यानि French Revolution चैप्टर को यहाँ पर हम completely पढ़ने वाले हैं और यह जो वीडियो है इस वीडियो में हम NCRT किताब का यूज करेंगे और NCRT बुक से line by line explanation मैं आपको करवाऊंगा साथ में यहाँ पर मैं important questions भी बता दे चलूँगा important topics भी highlight कर दूँगा जो की आपको especially ध्यान रखना है समझ गए? अब यह जो हमारा वीडियो है ना यह हमारे एक series का part है series का नाम क्या है? NCRT Foundation Series इसमें हम क्या करेंगे? हम लोग 9th class और 10th class के Science Assistory के NCRT को complete पढ़ने वाले हैं जिस प्रकार से ये वीडियो होगा इसी प्रकार से हर subject का हर NCRT आपको मिल जाएगा पढ़ने के लिए line by line explanation के साथ इसलिए हमारे चैनल पर बने रहें और भी chapters को और भी videos को देखते रहें अब यहाँ पर ऐसा नहीं है कि मैं NCRT पढ़ाऊंगा तो सिर्फ और सिर्फ NCRT पढ़ाऊंगा जी नहीं हर chapter का notes भी आएगा notes से बनाया हुआ video भी आएगा complete chapter का और ये सारे videos आपके 2023-24 session के नए syllabus नए किताब के आधार पर है तो आपको क्या करना है ये दोनों series आपको देख लेना है हर subject के लिए और हर chapter के लिए तो आपकी तैयारी पूरी तरीके से अच्छी हो जाएगी अब यहाँ पर आईए हम शुरू करते है chapter chapter का नाम क्या है भाई chapter का नाम है The French Revolution अब यहाँ पर title क्या है French Revolution यानि कि एक ऐसा revolution जो कि France में हुआ था हम क्या पढ़ रहे हैं एक ऐसे revolution के बारे में पढ़ने वाले हैं जो कि France में हुआ था तो भाई सबसे पहले तो समझना है कि यह revolution क्या चीज है किस चीज को हम revolution कहते हैं इस चीज को हमें clear करना ज़रूरी है तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो revolution का simple definition अगर हम लोग देखने की कोशिश करें तो यहाँ पर revolution क्या होता है action taken by a large group of people to try to change the government of a country especially by violent action यह एक definition है दूसरा definition क्या कहता है a complete change in methods, opinions, etc often as a result of progress तो यहाँ पर revolution को हम दो प्रकार से define कर सकते हैं या फिर revolution का दो मतलब हो सकता है पहला मतलब कहता है revolution तब होगा जब बहुत बड़ी संख्या में लोग, जनता, आम, आदमी क्या करेंगे? सरकार बदल देंगे सरकार बदलने के लिए वो क्या करेंगे? violent तरीका अपनाएंगे आंदोलन करेंगे सरकार पर हमला करेंगे ये सारी चीज़ करके अगर वो सरकार बदल देते हैं तो वो क्या है? revolution है जैसे फ्रांस में revolution हुआ था जर्मनी में revolution हुआ था क्या? जी नहीं आपका रशिया में revolution हुआ था क्या? जी हाँ जो हम अगला चैप्टर पढ़ेंगे इसी प्रकार से कई सारे देश हैं जहां पर सरकारे बदली जाती हैं जनता आंदोलन करके सरकार बदलती है तो वहाँ पे हम कहते हैं कि revolution हुआ था क्या इंडिया में revolution हुआ था? जी नहीं revolution नहीं हुआ था क्यों? क्योंकि भारत की जनता ने आंदोलन करके लडाई जगडा करके violently जाकर अंग्रेजों को नहीं हटाया था बलकि सांती तरीके से अराम से हम लोगों को सरकार मिल गई थी हम लोगों ने सांती तरीके से सरकार अपने पास ले ली थी अंग्रेजों को हटा लिया था तो इंडिया में revolution क्यों हुआ या आप समझ गए? क्योंकि यहाँ पर violent activities नहीं हुई थी France में revolution क्यों कहते हैं? क्योंकि वहाँ पर violent activity हुई सरकार के खिलाफ जनता उतर आई और उस पूरी तरीके से सरकार को उखाड फेगा तो हम कहते हैं कि क्या हुआ था? France में revolution हुआ था अब यह दूसरा मतलब क्या है? दूसरा revolution का मतलब होता है कि जब कोई idea में change आता है सोचने के तरीके में change आता है या फिर आपके काम करने के तरीके में change आता है जब progress होता है जैसे industrial revolution हम लोग सुनते है तो industrial revolution में क्या कोई सरकार बदली गई थी? जी नहीं industrial revolution में क्या हुआ? नई technology आ गई काम करने का नया तरीका आ गया factory चलाने का नया तरीका आ गया जिससे की production बहुत बढ़ गया समझ गया? तो ये क्या है? ये एक प्रकार का revolution है जिसमें violence नहीं होता है बलकि progress होता है तो ये दो प्रकार के revolution तो हम लोग यहाँ पर पहले meaning की बात कर रहे हैं French revolution में क्या हुआ था? French revolution में violent तरीके से आंदोलन करके revolt करके जनता ने सरकार बदल दिया था उस revolution के हम लोग बात कर रहे हैं अब यहाँ पर हम लोग France की बात कर लेते हैं France भाई है कहाँ पे? तो France की बात करें तो यहाँ पर तो आपका India हो जाता है India से जब आप Europe जाएंगे तो यहाँ पर आप UK को देख सकते हैं यहाँ पर Spain है और यहाँ पर आप France को देख सकते हैं तो इसी France में होने वाली घटनाओ को हम पढ़ने वाले हैं कि जो France में revolution हुआ वो कैसे हुआ कब हुआ क्या-क्या events हुए यह सारी चीज़े हमें समझनी है पढ़नी है अब यहाँ पर अगर हम लोग बढ़ें तो French revolution का अगर हम लोग थोड़ा सा short में summary समझते हैं कि भाई हम लोग किस चीज़ की बात कर रहे हैं तब हम लोग NCRT line by line discussion करना शुरू करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर important question उठता है What was the French revolution? भाया फ्रेंच रिवोलूशन थ्या क्या? तो फ्रेंच रिवोलूशन क्या था? फ्रेंच रिवोलूशन was a period of time period of time एक तरीके से कहना सही नहीं होगा set of events आप कह सकते हैं set of events during a period of time in France when the people over through the government over through the monarchy monarchy मतलब क्या? राजा का शाशन जनता ने क्या किया राजा को हटा दिया and took control of the government ठीक है? अब यहाँ पर अगला question कि भाया फ्रेंच रिवोलूशन कब हुआ था? when did it take place? फ्रेंच रिवोलूशन कब हुआ था? the French revolution lasted 10 years अब यहाँ पर देखे यह थोड़ा confusion आपको होगा क्योंकि आप अगर किताब पढ़ेंगे या फिर कहीं और MCQ वगरा देखेंगे वहाँ पर जब यह question आएगा न तब आपको answer मिलेगा July 14, 1789 लेकिन यह एक तरीके से सही answer है लेकिन यह complete answer नहीं है क्यों? क्योंकि देखिए जो French Revolution शुरू हुआ था वो इस तारीक को हुआ था इस तारीक को एक घटना हुई थी बास्तील के किले को गिरा दिया गया था तो generally जब आप पढ़ते हैं कि French Revolution कब हुआ था तब आपको यह date देखने को मिलता है लेकिन जब हम French Revolution की बात करते हैं न तो French Revolution सिर्फ इस तारीक को नहीं हुआ था इसके बाद भी बहुत सारी घटनाएं हुई थी उन सब को मिला कर हम क्या कहते हैं French Revolution कहते हैं तो French Revolution शुरू कब हुआ था जुलाई 14th 1789 और इसके साथ ही French Revolution का अंत कब हुआ 1799 के अंत में जाकर जब नेपोलियन ने यहाँ पर revolutionary government को हटा करके खुद को राजा घोशित कर दिया खुज को खुद के हाथ में पावर ले ली तब हम कहते हैं कि भाईया French Revolution खतम हो गया था अब यहाँ पर एक वर्ड आया कि यह revolutionary government क्या होता है तो भाई revolution के बाद French Revolution के बाद यहाँ पर 14 जुलाई की घटना के बाद आगे चलकर जो France में सरकार बनी न उसी को revolutionary government कहा गया है तो यह short में मैं बता रहा था वैसे यह सारे words तो मैं आपको आगे भी बताऊंगा जब यहाँ पर NCRT में वो बाते आएंगी तब अब यहाँ पर हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं जब हम चैटर शुरू करेंगे तो आपको किस चीज की बाद बताई जा रही है तो यहाँ पर भाईया 14 जुलाई 1789 को France में क्या हुआ था Paris में क्या हुआ था क्या घटना हुई थी उसका डीटेल हमें पढ़ना है तो आए ज़रा सा देख लेते हैं कि 14 जुलाई 1789 को क्या हुआ था ठीक है तो यहाँ पर कहता है कि on the morning of 14 जुलाई 1789 the city of Paris was in a state of alarm यानि कि जो ये तारीख है 14 जुलाई 1789 इस दिन जो Paris शहर था वो पूरे alarm में था मतलब लोग चोकनना थे कि भाई क्या हो रहा है क्या हो रहा है क्या होने वाला है बहुत लोग डरे सह में थे चोकनना थे बहुत परकार से सोच विचार रहे थे क्यो भाई ऐसा क्या था तो कारण ये था कि जो राजा the king had commanded चप्पे चप्पे पर सैनिकों की निगरानी होनी चाहिए। ऐसा राजा ने ओडर दिया था। Rumors spread that he would soon order the army to open fire for citizens। अब यहाँ पर लोगों के बीच में जनता के बीच में ये अफवा फैल गई कि भाई राजा अपने सैनिकों को order देगा कि तुम लोग जनता को गोली मार दो। अब जब ये अफवाह फैलेगी कि भाईयार सेना आई है, हमारे शहर में आई है और सेना हम लोगों को गोली मारने वाली है तो सोचो कि पेरिस के लोग डरेंगे या नहीं डरेंगे तो जनता जो थी आम लोग थे वो ये विश्वास कर लिये थे कि आज जो सेना है वो हम लोगों को गोली मार देगी इसी लिए पेरिस की जनता जो थी वो डरी हुई थी ठीक है अब इस तरीके से डर की वज़ा से या फिर इस तरीके के अफवाह की वज़ा से करीब 7000 मर्द और औरते हैं यानि कि महिलाएं भी उसमें सामिल थी मर्द भी सामिल थे, सब लोग सामिल थे, ठीक है करीब 7000 की संख्या में लोग जो थे वो टाउन हॉल के सामने जमा हुए और उन्होंने तय किया कि वो एक पिपल्स मिलीशिया बनाएंगे अब भाई देखो हर शहर में टाउन होल होता है मेरे शहर में भी है, आपके शहर में भी होगा हर शहर में एक टाउन होल होता है जहां पे कुछ लोकल फंसन वगेरा होते हैं तो पेरी शहर में भी एक टाउन होल था उसके सामने 7000 लोग जमा हुए अब इन 7000 लोगों ने जमा होकर ये तै किया कि ये लोग पिपल्स मिलीशिया बनाएंगे अब ये पिपल्स मिलीशिया क्या मतलब है? भाई, मिलिटरी आपने सुना है, मिलिटरी किस के लिए हम लोग यूज करते हैं वर्ड? आर्मी के लिए, तो मिलिटरी में क्या होता है? मिलिटरी में जो सैनिक होते हैं उनको ट्रेनिंग दिया जाता है, वेतन दिया जाता है, त्रतियार चलाना सिखाया जाता है, युद्ध कैसे करना है, सब सिखाया जाता है, इसलिए वो मिलिटरी होते हैं लेकिन यहाँ पर मिलीशिया की बात की जा रही है, मिलीशिया एक प्रकार से नौन रेगुलर आर्मी को हम लोग कहते हैं, मतलब कि एक ऐसी आर्मी जिसको ट्रेनिंग नहीं मिला है, वो आर्मी नहीं है, आम लोग हैं, लेकिन वो क्या कर रहे हैं, फाइट में involved हैं, तो ही उनसे फाइट करेंगे, हम साथ हजार लोग उन सेना के जवानों से फाइट करेंगे, और हम भी एक क्या करेंगे, अपनी आर्मी बनाएंगे, तो यह लोग तो रेगुलर आर्मी नहीं नहीं हैं, इसलिए इनके लिए मिलीशिया वडियूस किया गया है, आगे कहता है कि इनके ब्रोक इन्टू आर्मी बनाने का डिसाइड कर लिया कि भाईया हम लोग मिलीशिया बनाएंगे अपना, एक नॉन रेगुलर आर्मी बनाएंगे, तो अब भाईया हमको लड़ने के लिए हथियार भी चाहिए, अब भाई सेना आएगी, उन लोग के पस तलवार होग बंदूख होगा, बम होगा, बहुत चीज़े होंगी, तो भाई उनसे खाली हाँ थोड़ी न लड़ा जाएगा, तो इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने तै कि चलो अब हम लोग क्या करते हैं, हथियार खोजते हैं, कि जो सेना आएगी उनसे fight कैसे किया जाए, तो ह आने वाले सैनिकों से हम लोग fight कर सकें, समझ गए, अब इसी प्रकार से ये सारे लोग, ये साथ हजार लोग, अलग-अलग building में जा कर खोज रहे थे, अब यहीं पर कही 100-200-500 लोग होंगे, जो की शहर के एक इलाके में पहुँचे, इस्टन हिस्से में, यानि पूर्वी लाके में पहुँचे, और उन्होंने एक किले पर हमला किया, जिसका नाम था बास्तील का किला, अब ये किला भी था, और साथ में जेल भी था, ये एक ऐसा किला था, जहां पर कैदियों को रखा जाता था, एक ऐसा किला जिसकों की जेल के रूप में इस्तमाल किया जाता थ ठीक है अब यहाँ पर यह जो लोग थे इन्हों ने इस बैस्तील के किले पर हमला कर दिया अब यहाँ पर इन्हों ने हमला क्यों किया था बास्तील के किले पर हमला इसलिए किया था क्योंकि इनको लगा था क्योंकि यह एक जेल है एक किला है तो यहाँ पर इनको हथियार मिल जाएगा और आसानी से इनका काम जो है चल जाएगा ये सोचकर इन्होंने हमला किया था तो ये बहुत ही important question पूछता है कि यहाँ पर जो आम जनता थे या फिर जो लोग थे उन्होंने बास्तिल के किले पर हमला क्यों किया था तो एक reason तो ये हो गया कि लोगों को चाहिए था लोग खोज रहे थे इसलिए यहाँ पर गये थे दूसरा एक और बहुत ही important reason था बास्तिल के किले पर हमले करने का ये हमला करने का यहाँ पर ये reason था कि जो बास्तिल किला था उससे जनता जो थी वो नफरत करती थी जो पैरिश शहर के लोग थे वो नफरत करते थे क्यों न राजा के खिलाफ कुछ बोलोगे राजा के खिलाफ कुछ करोगे तो तुमको इसी जेल में लाकर डाला जाएगा और इसी विज़ा से जनता जो थी वो इस किले से नफरत करती थी और इसे एक प्रकार से तहस नहस करना चाहती थी तो दो पॉइंट है कि क्यों यहाँ पर ब ऐसे लोग होंगे ना भाई कोई भी बिल्डिंग होती है सरकारी जेल होता है कुछ होता है तो वहाँ पर सुरक्षा देने वाले लोग होते हैं तो उनसे यहाँ पर आम जनता का फाइट हो गया और इसमें जो बास्तील किले का कमांडर था मतलब जो वहाँ पर सुरक्षा कर जो बात मैंने कही, कि भाई जो आम जनता थे, सभी लोग इससे नफरत करते थे, क्योंकि ये किंग के डिस्पोटिक पावर को शो करता था, रिप्रेजेंट करता था, ठीक है, यहां पर जो बास्तील के किले थे, किला था, उसको पूरी तरीके से तहस नहस कर दिया गया, खतम कर दिया गया, मिट्टी में मिला दिया गया, और इससे जो टुकडे निकले, जो पत्थर निकले किले के, उन सब को अगले दिन बाजार में ले जाकर बेचा गया, कि देखो देखो, किला को गिरा कर लाए है, रखना है, रख लो, तो यहां पर इस चीज को लोगों ने खरीदा, और उसको एक प्रकार से इस्टोर भी करके रखा, तो एक प्रकार से जो यह फ्रेंच रिवोलुशन है न, तो फ्रेंच रिवोलुशन का यह हम कह सकते हैं कि पहला घटना था, वाइलेंट घटना, समझ गया, तो यहां पर अगर आप देखे गए, तो आगे इसके बाद और भी कई सारे घटनाई हुई थी फ्रेंच रिवोलुशन में, जिसके बारे में हम आगे यहां पर को मिले, सैनिकों के साथ लोगों का जगडा हुआ, और यहां पर जो लोग थे वो प्रोटेश्ट क्यों कर रहे थे, गुस्सा क्यों थे लोग, क्योंकि भाईया महंगाई बहुत जादा थी, जो ब्रेड था, रोटी थी, उसकी जो कीमत थी, वो बहुत जादा हो चुकी थी इसलिए लोग यहां पर गुसा थे, प्रोटेश्ट कर रहे थे, उसी वज़े से सैनिक बुलाए गये थे, और उसी वज़े से सारे फाइट हो रहे थे, ठीक है, तो यहां पर आगे यही चीज़ कहता है कि बाद में जब हिस्टोरियन्स ने इन घटनाओं को देखा, तो उन हमने एक प्रकार से समझ लिया कि भाईया देखो, 14 जुलाई को जो बास्तिल के किले को गिराया गया था, वो कैसे गिराया गया था, क्या-क्या घटनाए हुई थी, लेकिन आप यह सोचिए, कि 14 जुलाई के पहले ऐसा क्या हो गया था, कि अचानक से एक दिन में लोग इतन गुसा हो गये, कि वो बास्तिल के किले को गिराने लगे, सेना के खिलाफ लडने के लिए तयार हो गये, ऐसा क्या फ्रांस में हो रहा था भाई, तो अब हम आगे क्या करेंगे, फ्रांस के पीछे की हिस्ट्री को समझेंगे, 1789 से पहले क्या हुआ था फ्रांस में, किस प्र टॉपिक से शुरू करेंगे, टॉपिक नंबर वन है, टॉपिक का नाम क्या है, फ्रेंच सोसाइटी डियूरिंग दे लेट 18th सेंचूरी, यानि की फ्रेंच रिवॉलुशन से पहले, फ्रांस की सोसाइटी की क्या स्थिती थी, उसमें कितने वर्ग थे, क्या चीजे थी, सभ कोई चीजे हम जरा सा समझ लेते हैं, तो जब फ्रेंच रिवॉलुशन हुआ था, यानि की 1789 में अगर हम बात करें, तो फ्रांस का राजा हुआ करता था, लुईस सोलहुआ, यानि की लुईस 16th, तो यहां पर एक चीज़ नोट कर लीजिए, एक कोश्चन पूशता है, मतलब कि जब फ्रेंच रिवॉलुशन के शुरुआत हुई थी, उस समय फ्रांस का राजा कौन था, फ्रांस का राजा था लुई 16th, ठीक है, अब आगे यहीं से कोश्चन बनेगा, कि लुई 16th राजा कब बना था, तो लुई 16 राजा बना था 1774 में, ठीक है, इसके साथ एक और चीज कभी-कभी पूछ देता है, हो सकता है पूछ दे, कि जिस समय लुई 16th राजा बना था, उस समय उसकी उम्र कितनी थी, उसकी उम्र थी 20 साल, ठीक है, फ्रांस पर राज करने वाले फैमिली, किस फैमिली से बिलॉंग करता था, लुई 16th तो फैमिली था बर्ब मेरी एंतुनित किस राज्य की राजकुमारी थी, आउस्ट्रिया की राजकुमारी थी, तो ये कुछ important points है, important questions है, जो कि फ्रांस के रूलर के फैमिली से जुड़ी हुई है, ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, जो फ्रेंच रूलर था, लुई 16th वो बना था 1774 में रूलर, और यह बर्बन फैमिली से बिलॉंग करता था, और यह 20 साल की उम्र में राजा बना था, और साथ में इसकी साधी हुई थी, आउस्ट्रिया की प्रिंसेस मारी एंतुनियत से, ठीक है, यह clear है, इतने ही उसकी फैमिली के बारे में clear हो गया, जब लुई 16th वो राजा बना, तब उसने पाया कि उसकी जो तिजोरी है, वो पूरी तरीके से खाली है, मतलब जो सरकार का खजाना होता है, सरकार जो होती है, उसके पास जो खजाना होता है, वो पूरी तरीके से खाली है, मतलब सरकार के पास अपने काम धंदे करने के लिए भी पैसे नहीं है, समझ गया ये मेन मुद्दा है तो ऐसा क्यों था फ्रांस की सरकार के पास पैसे क्यों नहीं थे फ्रांस की सरकार का खजाना क्यों खाली था ट्रेजरी क्यों खाली थी भाई तो उसका रीजन यहाँ पर यह बताता है कि यहाँ पर जो फ्रांस है उसने कई सालों तक कई लंबे लंबे य तो युद्ध लड़ने में फ्रांस की बहुत जादा हानी हुई बहुत जादा पैसे बरबाद हुए। इसके साथ ही जो फ्रांस का एक पूरा राज महल था जहां पर राजा रहता था जो राजा का पूरा दर्बार लगता था राजा के जो कोट थे पूरी पूरी ववस्था जो थी ना उसको चलाने में जो पूरा पैसा था वो बहुत जादा खर्च हो जाता था। तो यहां पर यही कहता है कि long years of war had drained the financial resources of France, added to this was the cost of maintaining an extravagant court at immense palace of Versailles. Versailles क्या था? एक प्रकार से जगह है, जहां पर राजा का राजमहल था, जहां पर पूरा राजा का रहता था, दर्बार लगता था, सारे अधिकारी रहते थे, तो यहां पर राजा बहुत शानों शौकत से रहता था, तो उसके शानों शौकत में बहुत पैसा बरबाद होता साथ में फ्रांस की सरकार ने काफी सारे युद्ध भी लड़े, बहुत लंबे सालों तक लड़े, उससे बहुत पैसा बरबाद हुआ, तो ये भी एक कोशन पूछेगा, तो ये भी पॉइंट ध्यान रखीगा. अब ये तो भाई बात हो गए कि लूई सुलहवा के आने से पहले क्या परिशानी थी, ठीक है, अब जब लूई सुलहवा राजा बना, तो उसने भी वही चीज किया जो कि उसके पहले के राजा कर रहे थे, युद्ध में पैसा बरबाद करना, वार में पैसा बरबाद करना, इसने भी कई सारे युद्ध लड़े जैसे यहाँ पर कहता है कि जो लुई सुलहवा है उसने उसके शाशनकाल के दौरान जो फ्रांस की सरकार थी फ्रांस की सरकार ने 13 अमेरिकन कॉलिनीज को आजाद होने में मदद किया मतलब अमेरिका देख लीजे आज का जो अमेरिका आप जान रहे ना USA United States of America उसकी बात हो रही है वो उस समय 13 इलाके में 13 कॉलिनीज होती थी वहाँ पर उनको आजाद होने में मदद किया किसने फ्रांस ने मदद किया उसके लिए उसने पैसे भी दिये और भी तरीके से मदद क तो भाई ऐसा किया क्यों फ्रांस को क्या मतलब अमेरिका का जो इलाका है वो आजाद है या नहीं है तो मतलब था फ्रांस को क्या मतलब था मतलब ये था कि वहाँ पर साशन कौन कर रहा था ब्रिटेन कर रहा था मतलब ब्रिटेन फ्रांस का दुश्मन है फ्रांस और ब्रि अमेरिका पर शाषन कर रहा था, अमेरिका उसका गुलाम था, जैसे भारत देश पर ब्रिटेन का शाषन था, उसी प्रकार से, वहाँ पर भी ब्रिटेन शाषन कर रहा था, तो यहाँ पर क्या हुआ, फ्रांस ने देखा कि अच्छा, तुम वहाँ शाषन कर रहा है, चलो जो फ्रांस की सरकार थी उसके उपर पहले से ही बहुत ज़्यादा करजा था और इसकी वज़ा से ऐसा करने की वज़ा से और भी करजा बढ़ गया और साथ में खजाना तो पूरी तईके से खाली था फ्रांस की सरकार का ठीक है तो यहीं पर यहीं कहता है कि the war added more than a billion livery अब य हमारे देश में जैसे रुपिया चलता है उसी तरीके से उस समय फ्रांस में लिवरे चलती थी आज फ्रांस में लिवरे नहीं चलता है क्यों कि वहां पर euro चलता है ठीक है अब वो अलग चीज है euro क्यों चलता है वो अलग topic है क्यों कि अब फ्रांस जो है European Union बन गया है इस त करोड लिवरे का करजा फ्रांस की सरकार पर बढ़ गया और इसके साथ ही पहले से कितना करजा था तो भाई पहले से दो बिलियन लिवरे था कितना दो बिलियन पहले से था एक बिलियन और बढ़ गया कुल मिलाकर तीन बिलियन लिवरे करजा हो गया फ्रांस की सरकार के ऊपर अब यहाँ पर जो फ्रांस की सरकार को जो लोग करजा दे रहे थे उन लोगों को दिख रहा था कि भाई फ्रांस की सरकार के पास तो पैसा नहीं है फ्रांस की सरकार का पूरा खजाना खाली है और ये लोग हम लोग से पैसा ले लेकर क्या कर रहे हैं युद्ध लड़ रहे हैं और भी चीज़े कर रहे हैं पैसा बहुत बरबाद कर रहे हैं तो हो सकता है किसी दिन हम लोग का पैसा देने से भी फ्रांस की सरकार मना कर दे कि भाई तुझा तुमने करजा दिया है तुम्हारा पैसा नहीं देंगे ये भी हो सकता है तो ये लोग डर गए जो लोग जो जैसे सरकार भी करजा लेती है हमारे देश की आज की जो भारत सरकार है वो भी करजा लेती है आप से भी ले सकती है या फिर विदेश में किसी वेक्ति से भी ले सकती है लेती है उस समय भी सरकार ने करजा लिया था तो जिन लोगों ने करजा दिया था स सरकार को उन्हों उनको एक प्रकार से डर लगने लगा इसके लिए उन्होंने क्या किया उन्होंने जो लोन दिया था फ्रांस की सरकार को कहा कि भईया देखो तुम को करजा देना अब खतरनाक है तुम्हारे पास पैसा नहीं है, तुम पैसा वापस दोगे की नहीं दोगे कोई गारंटी नहीं है इसलिए क्या करो ना, कि जो हम लोग का लोन है उस पर तुम क्या करो 10% का सूध दो 10% का सूध दोगे तब पैसा मिलेगा और जो लोन है उस पर भी 10% दो तब हम एक प्रकार से छोड़ेंगे, नहीं तो पूरा पैसा अभी वापस करो, एक प्रकार से ऐसा सभी लोग करने लगे, तो यहाँ पर जो फ्रांस की सरकार थी, उसको एक प्रकार से अब प्रॉब्लम होना शुरू हो गया, क्यों प्रॉब्लम शुरू हो गया भाई, जो फ्रांस की सरकार थी, वो अपने पूरे बजट का, यानि सरकार जो सालाना टैक्स से पैसा कमाती है, उस पैसा में से बहुत ज्यादा बड़ा हिस्सा, क्या करती थी, सूद चुकाने में, इंट्रिस्ट पेमिंट करने में खर्चा कर देती थी, मान लो कि फ्रांस की सरका अगर 100 रुपया कमा रही है, पबलिक से टैक्स लेके, तो उसमें से 40 रुपया या फिर 50 रुपया वो जाकर कहां देदेगी, सूद चुकाने में, लोन चुकाने में देदेगी, तो बताइए कि टैक्स में से इतना पैसा तो सीधे चला गया, बाकी पैसा से क्या खर्चा च अधिकारियों को, जो काम करने वाले करमचारी हैं सभी को वेतन देना है, पूरी ववस्था चलानी है, युनुवर्सिटी चलाना है, गवर्मेंट आफिसे चलाने है, तो इन सभी चीजों की वज़र से फ्रांस की सरकार बहुत बुरी प्रॉब्लम है पढ़ गई, फ्रांस की सरकार को मजबूरी में टैक्स उठाने का कदम उठाना पड़ा, मतलब क्या टैक्स बढ़ा दिया जाए, ऐसा फ्रांस की सरकार ने सोचा, ठीक है, यहाँ पर कोश्चन बनता है, कि फ्रांस की सरकार टैक्स क्यों बढ़ाना चाहती थी, फ्रांस की सरकार के सामने क्या पर समझ गए हैं क्या क्या problem था आप बता सकते हैं points में लिख सकते हैं ठीक है अब यहाँ पर बात है कि यहाँ पर France की सरकार को पता है कि हमको tax बढ़ाना है ताकि हमको पैसा मिलेगा तो हम सरकार चलाएंगे लेकिन यह काम भी ना बहुत मुश्किल था यहाँ पर मुश्किल यह कि इस चीज को करने के लिए France में एक ववस्था चलती थी ववस्था क्या थी ववस्था यह थी कि जो France का समाज था वो तीन states में divide कर दिया गया था और इसके साथ ही जो third state के लोग थे सिर्फ वही tax देते थे और first और second state के लोग tax नहीं देते थे तो भाई इसमें क्या बुर France की समाज को देखते हैं France की जो society है 1789 से पहले कैसी थी इसको जरा सा हम लोग समझने की कोशिश करते हैं ठीक है अब यहाँ पर देखिए हमने क्या समझा हमने समझा कि भाई देखिए France का समाज तीन हिस्सों में divided है पहला हिस्सा क्या है भाई पहला हिस्सा है क्लरगी क्लरच में काम करते हैं चर्च से जुड़े हुए हैं वो लोग क्या हो गया क्लरगी हो गया फिर दूसरे हो गया दूसरे दूसरा जो ग्रूप हो गया लोगों का इनको कहा गया nobility nobility मतलब कि बड़े बड़े लोग जो है न जैसे जमिनदार लोग मंत्री विधायक इस प्रकार के जो लोग होते हैं आज न विधायक होते हैं लेकिन उस समय में फ्रांस में बहुत इस प्रकार से अरिस्टोक्रेसी का लोग होते थे जो की एक प्रकार से नोबल जिनको कहा जाता था जैसे कि फ्रांस की सरकार में कोई बड़ा अधिकारी है मंत्री है बड़ा सेना का अधिकारी है या फिर कोई जमिनदार है कोई बड़ा इलाके का रुत्बा वाला मुखिया टाइप का आदमी है उस तरीके के लोग हो गये नोबिलीटी में फिर तीसरा ग्रूप तीसरा ग्रूप जिसको की थर्ड इस्टेट कहा जाता था इसमें बाकिस सभी लोग आ जाते थे मतलब आप बिजनेस करते हैं थर्ड इस्टेट में आप सरकार के नौकर हैं मतलब नौकरी करते हैं सरकारी थर्ड इस्टेट में आप मजदूर हैं थर्ड इस्टेट में आप कि First state और Second state के लोग थे इनको बहुत सारे छूट दिये गए थे। किस चीज में छूट? तो छूट ये था कि इनको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ता था, अब बुलेगा सर टैक्स नहीं देना पड़ता था, क्या दिक्कत ये तो इनकी संख्या बहुत कम थी न, तो टैक्स नहीं देंगे तो क्या फर्क पड़ेगा, फर्क पड़ेगा, क्यों कि यहाँ देखिए, यहाँ पर ये जो फर्स्ट और स Second state के लोग थे न, ये France का 60% जमीन के मालिक थे, 60% जमीन के मालिक थे, लेकिन एक भी रूपया tax ये नहीं देते थे, ये problem था, इसके बाद यहाँ पर और भी problem थे, क्या problem थे भाई, problem थे कि ये लोग tax उपर से लेते थे, जो third state के लोग थे, इनसे यही लोग पैसा ले लेते थ जैसे जो first state है यानि कि church में काम करने वाले लोग church वो special tax लेते थे जिसको कितित कहा गया है ठीक है अब यहाँ पर ये लोग को पास पैसा बहुत है अमीर बहुत है इनके पास property भी है जमीन भी है लेकिन इनको tax नहीं देना है और यहाँ पर जो clergy वो tax भी लेगा जो nobility है वो feudal dues भी लेगा अब यह क्या होता है यह हम अभी NCRT line by line पढ़ेंगे तो समझेंगे और वहीं जो third state है जिन में सारे गरीब लोग आते हैं आम इंसान आते हैं जो मजदूर है किसान है कारीगर है करमचारी है सरकारी नोकरी वाला है सभी लोग आते हैं यह लोग क्या करेंगे य यह लोग 90% पूरी फ्रांस का 90% population third state में था लेकिन यह क्या करेंगे टेल देंगे टेल क्या है एक प्रकार से tax है जो सरकार लेती है इसके लाबाद दूसरे tax भी देंगे Lord के सामने जाकर services देंगे मतलब जो जैसे जमिनदार है या फिर जो feudal Lord है उनको services देगा घर बनाने मे काम करेगा, field में काम करेगा, army में भी काम करेगा, construction में भी काम करेगा, मतलब सारा बोज इनको उठाना है और ये लोग एक प्रकार से क्या कर रहे हैं, France परशाशन कर रहे हैं और इन लोगों को खाली आराम ही लोगों न tax देना है न पैसा देना है बलकि पैसा लेना है सबस ठीक है, तो ये एक प्रकार से France की जो सरकार है, sorry France की जो society है, उसकी एक इस्तिती हमने देख ली कि तीन states में divided थे, ठीक है, अब यहाँ पर आपको आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि the society of states was part of the feudal system that dated back to the middle ages, ये जो France की society थी, ये France की society, feudal system का हिस्सा थी, जो की middle ages से चली आ रही थी, middle ages मतलब की 11 सदी, 12, 13, 14, 15 सदी से ये system चली आ रही थी, और यही system के आधार पर ये France की society इस तरीके से divided थी, अब ये feudal system क्या होता है, ये जरा सा समझेए, feudal system में ये होता है, feudal system का मतलब, short way मैं समझा रहा हूँ, कि देखे कोई राजा है, राजा के पास क्या है, सेना है, ताकत है, सारा चीज है, तो उसने कहा कि ये इलाका मेरा, ये पूरा इलाका मेरा, ये जो पूरा France है, France के मालिक हम, कौन? France का राजा, अब France का राजा जो है, वो बोलेगा ठीक है, तुम आओ मेरे घर नौकरी करो, सेना में नौकरी करो, या फिर तुम मेरे पास काम करो, मेरे घर में घास काटो, मेर करने के लिए तब मैं जाकर तुमको पैसे दूँगा कि तुम जाकर खाना खाऊगे ये इस प्रकार की ववस्था थी इसी प्रकार की ववस्था को feudal system या फिर सामन्ती ववस्था कहते हैं जहां पर जो सरकार है जो राजा है वो क्या करता है सर्विस के बदले में सेवा के बदले में जमीन का पट्टा खेती करने के लिए देगा या फिर और भी पैसे देगा ये ववस्था की बात यहां पर हो रही है यहां पर ये system कैसे चलता था ये system चलता था कि जो राजा है वो directly जनता से deal नहीं करेगा वो राजा पहले क्या करेगा नोबिलीटी में जो आपके जमीनदार जैसे लोग होते हैं उनको deal करेगा कि भाई क्या करो तुम्हारा गाउं है ना तुम्हारा गाउं का जमीन तुमको जाओ और तुम बदले में 100 सैनिक हमको दे देना और जब भी हमको काम के लिए लोग जरुवत पढ़ेंगे तुम दे देना तो बाकी पूरा गाउं तुम्हारा जाओ गाउं का जमीन जिसको देना है दो और जिससे खेती करवाना है करवाओ जिससे टैक्स लेना है लोग इस प्रकार से यहाँ पर चीजे चलती थी राजा जो नोबलीटी लोग थे रिस्टोक्रेट थे जमीन दार जैसे लोग थे उनको जमीन दे देता था और वहाँ पर जमीन दार फिर किसानों को देता था उनसके बदले में सेवा लेता था काम लेता था या फिर पैसे लेता और वो फिर पैसा जाकर राजा को देता था यह इस प्रकार से सिस्टम यहाँ पर चल रहा था और इसी वज़े से यह यहाँ पर सिस्टम बना था ठीक है अब यहाँ पर आगे बढ़ें आगे यहाँ पर क्या कहता है आगे कहता है कि The term old regime is usually used to describe the society and institutions of France before 1789 की बात हो रही है यह 1789 के पहले जो ववस्था थी सरकार की ववस्था समाज की ववस्था उसी के बारे में यहां पर बात किया जा रहा है यह आप समझ जाईगा जब भी बात होगा अब यहां पर आगे कहता है कि figure two shows how the system of states in French society was organized तो वो चो चीज मैंने आपको दिखा दिया कि France में society किस तरीके से organized थी ठीक है पेजेंट्स made up about 90% of the population however only small number of them owned the land they cultivated यहां पर 90% जो population था वो किसान था या फिर उसी प्रकार के काम किया करते थे लेगिन इन में से बहुत कम संख्या में ऐसे किसान थे जो अपनी जमीन के मालिक थे नहीं मालिक थे यह लोग मालिक नहीं थे तो मालिक कौन था मालिक एक प्रकार से थे जो nobles थे और जो चर्च था वो मालिक था यानि कि about 60% of land was owned by nobles the church and other richer member of the third state यानि कि जो यहां पर अमीर लोग थे जैसे कि सरकार के अधिकारी हो गये चर्च हो गया इस प्रकार की जो संस्थाय थी न वो जमीन के मालिक थे कितनी ज 60% जमीन के मालिक थे और जो किसान खेती करता था वो अपनी जमीन का मालिक नहीं था ठीक है The members of the first two states, that is the clergy and the nobility, enjoyed certain privileges by birth जो यहां पर जो first के दो state हुए, clergy और nobility इनको जन्म के आधार पर कुछ छूट प्राप्त थे यानि कि जो लोग clergy में होंगे, जो लोग nobility में होंगे, उनको tax नहीं देना है उनको अधिकार प्राप्त है कि वो कुछ taxes ले सकते हैं, उनको कोई भी जवाब दे ही नहीं है, बहुत तरीके से और भी छुट प्राप्त थे. The most important of these was exemption from paying taxes to the state. सबसे important छुट क्या था, कि भाई, इनको सरकार को tax नहीं देना था. The nobles further enjoyed feudal privileges, जो nobles थे, जो aristocracy के लोग हो गए, जो अधिकारी हो गए, जो बड़े सामन्त हो गए, जो जविंदार जैसे लोग हो गए, पावरफुल लोग हो गए, इनको feudal privileges प्राप्त थे. मतलब क्या? मतलब की भाई, तेखो, राजा ने इनको दे दिया कि तुम अपने गाउं का जमीन तुम्हारा, जाओ अपना गाउं में जो भी लोग रहता है, उनसे पैसा लो, उनसे काम करवाओ, उनसे जो करवाना करवाओ, तुम्हारी मतलब, तुम्हारा problem. समझ गया? इनको इसी वज़से कई सारे powers प्राप्त थे, इनको feudal privileges थे, these included feudal dues which they extracted from the peasants, यानि यहाँ पर क्या हुआ? राजा ने एक गाउं दे दिया, एक सामंत को या फिर feudal lord को, वो क्या कर रहा है? अपने इलाके की किसान को एक जमीन का हिस्सा दिया, जमीन का तुकड़ा दिया, उ वो क्या हुआ? feudal fees हो गया, feudal dues हो गया, इसी प्रकार से ये पूरा system चलता था, peasants were obliged to render services to lord, इसके साथ ही जो किसान थे, उनको अपने इलाके के feudal lord के घर पर जाकर काम भी करना पड़ता था, जब भी उसको मजदूरी के जरूत होती थी तो free में काम करना पड़ता था, जैस जहां भी जो ये बड़ा अमीर आदमी है, ये जहां भी चाहे, वहां पर भी मजदूरों से काम करवा सकता था, अब इसके साथ बारी करें, तो clergy की बात करें, तो जो church था न, वो भी अपना हिस्सा का tax जनता से लेता था, यानि जो आम लोग थे, उनसे क्या करता था, tax लेत teeth, यहां पर जो church tax लेता था, इसको teeth कहा जाता था, from the peasants, and finally all members of third state had to pay taxes to the state, यानि कि जो third state के लोग हैं, वो अपने feudal lord को जाकर पैसे देंगे, उनके घर पर जाकर काम करेंगे, church को जाकर teeth देंगे, इसके साथ ही जो सरकार हैं उसको भी tax देंगे, सबको ये लोग क्या करें टेंगे, tax देंगे, पैसा भरेंगे, these included a direct tax called tail, यहां पर जो सरकार tax लेती थी उसमें से एक direct tax होता था, जिसको की tail कहा जाता था, और इसके लावा कई सारे indirect tax होते थे, जैसे आज के समय में हम लोग के देश में direct tax क्या होता है, जो आप एक प्रकार से जाकर income tax भरते हैं, income tax देते हैं, तो वो क्या है, direct tax है, लेकिन अगर कोई समान खरीद रहे हैं, उस पर भी सरकार tax लेती है, तो वो क्या है, एक प्रकार का indirect tax है, ठीक है, और यहां पर यही चीज़ कहता है, कि यह सारी छोटी-छोटी चीजों पर ली जाती थी, the burden of financial activities of the state through taxes were born by third state alone, यानि third state सारे सरकार चलाने का खर्चा अकेले संभलता था, और कोई उसमें सामिल नहीं था, अब यहां पर आगे बात करें, तो आगे यहां पर कुछ words की meaning बताए गए है, लीवरे के बारे में बात किया गया है, फ्रांस के currency का एक unit जो की 1794 में खतम कर दिया गया, कलरगी क्या होता है, group of person invested with special function in the church, church में काम करने वाले कुछ खास लोग, teeth tax levied by church comprising one tenth of agricultural produce, यह दोनों important question है, कि भाई teeth क्या है, teeth क्या है, teeth कितना था, one tenth of agriculture produce, टेल क्या है, जो कि सरकार लेती थी एक direct tax, यह हो गया, अब इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ें, तो आगे यहां पर एक तस्वीर है इस तस्वीर को देखिए और इसको पढ़िए समझने के कोशिश कीजिए, आगे बढ़ते हैं, तो हमारे सामने topic आजाता है, topic number 1.1, the struggle to survive, तो जब यहां पर मैंने यह chapter शुरू किया था, और 14th July के घटने की बात की थी, कि 14th July को क्या क्या हुआ, तो वहां पर अंत में हमने एक reason देखा था, कि लोग गुसा क्यों थे, प्रोटिष्ट क्यों कर रहे थे, क्योंकि यहां पर पेरिस में महंगाई बढ़ी होई थी, तो यह जो problem है न, महंगाई का problem, यह क्यों हुआ, जनता के बीच में अक्रोस क्या था, जनता को क्या तकलीफ थी, क्या कठिनाई थी, वो चीज़ यहां पर इस topic में समझते हैं, तो topic का नाम क्या है, the struggle to survive, यानि जीने में मुश्किल आ रही है, लोगों को survive करने के लिए struggle करना पड़ रहा है भाई, क्यों करना पड़ रहा है, तो आईए देखते हैं, तो यहां पर कहता है कि the population of France rose from about 23 million in 1715 to 28 million in 1789, यानि कि 2,30,000,000 से बढ़कर 2,80,000,000 यहां पर जनसंख्या हो गया, फ्रांस का, कितने दिनों में, 1715 से लेकर 1789 के बीच में, मतलब कि 7-7 साल का करीब है यह वक्त है, इस दौरान में क्या हुआ, यहां पर जो आबादी थी, वो कितनी बढ़ गई भाई, पचास लाख अब बढ़ गई, अब पचास लाख अबादी बढ़ गई, तो इतनी जादा जो लोग बढ़े हैं, इनको खाने के लिए भोजन भी तो चाहिए न, जिन्दा रहने के लिए भोजन चाहिए, तो यहां पर यही कहता है, कि this led to a rapid increase in the demand for food grains, इतनी जो आबादी बढ़ी, आबादी क बढ़ने की वज़ा से अनाज के demand काफी जदा बढ़ गए, यानि कि जदा लोग हैं तो भाई भोजन भी जदा चाहिए, जदा अनाज चाहिए ताकि उनका पेट भरा जा सके, ठीक है, अब यहां पर बात करें, तो कहता है कि the production of grains could not keep pace with the demand, यानि कि जितनी जल्दी से, जित अनाज उगता था, उतना ही अनाज अब भी उगरा है, मतलब 1715 में जितना अनाज उगता था, उतना ही अनाज 1789 में भी उगरा है, ठीक है? So the price of bread, which was the staple diet of the majority, rose rapidly, क्योंकि अनाज का उत्पादन नहीं बढ़ा है, खरीदने वाले बढ़ गये हैं, इस वजह से जो bread का कीमत है, वो काफी बहुत speed से बहुत speed से वो बढ़ गया. Most workers were employed as laborers in workshop, whose owner fixed their wages, but wages did not keep pace with the rise in prices. ज्यादा तर जो मजदूर थे, ज्यादा तर जो लोग थे, जो कि किसी factory में, किसी जगह पर, किसी जगह पर मजदूरी का काम करते थे, उनका salary fixed था, मतलब कि भाईया 100 रुपे वेतन है, तो 100 रुपे ही वेतन है, ज्यादा नहीं मिलेगा, 100 रुपे मिलेगा, तो भाई, वे जार में समानों के कीमत बढ़ रहे हैं, जो महंगाई है, वो बढ़ रही है, ब्रेड का कीमत बढ़ रहा है, इस वज़र से यहाँ पर, जो अमीर और गरीब का बीच का फर्क है, वो काफी बढ़ गया, कैसे बढ़ गया भाई? कैसे बढ़ ऐसे गिया, कि जो यहाँ पर गरीब आदमी है, जो मजदूर आदमी है, जो की वेतन पर काम करता है, उसका वेतन 100 रुपया, तो उसको ब्रेड खरिदना है, तो भाई, उसको ब्रेड का दाम अगर पहले 20 रुपया था, आब यहाँ पर 40 रुपया हो गया, तो चौर उपय में ही वो पहले 20 उपय में खरीता था, अब 40 का खर देगा, तो भाई उसके लिए वो बहुत प्रभावित हो गया, तो यहाँ पर आगे कहता है कि यहाँ पर सूखा पढ़ गया फ्रांस में, या फिर वहाँ पर ओले गिर गये, हेलग हो गया, तो उससे क्या हो जाता था, फसल बरबाद हो जाता था, फसल बरबाद होने का मतलब क्या, अनाज नहीं उगेगा, मतलब क्या भहिया, अनाज की कमी हो जाएगी देश में, अनाज का मिलने लगेगा या फिर सौ का मिलने लगेगा तो और भी मुश्किल हो गया गरीब आदमी के लिए खरिदने तो यहाँ पर ये परिशानी हो रही थी जो जनता थी उनको ये बहुत बड़ी परिशानी थी भले ही अभी हमें देखने में ना लगे लेकिन उस समय ये बहुत और इस चीज की वज़ा से सब्सिस्टेंस क्राइसिस आता था जो की ओल्ड रेजीम में कई बार लागातार होता था old regime का मतलब आपको पता है कि 1789 से पहले की ववस्था और subsistence crisis मतलब मतलब जीना भी मुश्किल है अब ये subsistence crisis कैसे होता है ये चीज़ हमें समझना है वैसे subsistence crisis का यहाँ पर explanation बताया गया है an extreme situation where the basic means of livelihood are endangered मतलब एक ऐसा situation जहां पर जीने के लिए जो basic चीज़ चाहिए न वो भी मिलना मुश्किल है वो भी नहीं मिल पा रहा है लोगों को ऐसी इस्थिती anonymous ये तो आपको पता है आगे बढ़ें तो आगे ये chart देखिए ये chart ज़रा सा हमें solve करना है तो ये chart क्या कहता है how a subsistence crisis happened subsistence crisis कैसे होता है ये चीज़ हमें समझना है तो सबसे पहले क्या होगा bad harvest मतलब फसल खराब हो गई है फसल खराब होने से क्या होगा भी या अनाज की कमी होगी अनाज की कमी होगी तो क्या होगा यहाँ पर prices बढ़ जाएंगे ओ नहीं यहाँ पर scarcity होगा scarcity of grains मतलब अनाज की कमी हो जाएगी अनाज की कमी होने की वज़द से क्या होगा भी या यहाँ पर prices बढ़ जाएंगे prices increase क्या होगा भाई price increase कर जाएगा price increase करने से क्या होगा price increase करने से यहाँ पर जो गरीब लोग है ना सबसे गरीब लोग हैं वो ब्रेड नहीं खरीदने पाएंगे अनाज नहीं खरीदने पाएंगे और भूखे मरने की स्थिती में आ जाएंगे तो यहाँ पर कोई भी गरीब आदमी है या कोई भी व्यक्ति है अगर उसको खाना नहीं मिले तो क्या होगा खाना नहीं मिले तो दो चीजे हो सकती है पहला पहला तो उसका बॉड़ी क्या होगा वीक हो जाएगा वीक बॉड़ी या फिर उसके सरीर में ताकत है तो वो जाकर जगड़ा करेगा वो क्या करेगा राइट करेगा दंगा करेगा तो यहां पर क्या होता था फूड राइट होता था मतलब कि शहर में दंगे हो जाते थे खाने के लिए भोजन के लिए जगड़े हो जाते थे दो condition हुए, जब food riot होगा, दंगे होगा तो क्या होगा भाई, लोग मरेंगे, लोग भूखे मरेंगे या फिर दंगे से मरेंगे, और अगर किसी व्यक्ति का body weak हो जाता है तो क्या होगा, उसको कई प्रकार की बिमारियां हो सकती है, शहर के पूरे शहर में बिमारी फैल सकती ह तो disease का epidemic भी आ सकता है, समझ गए, और इन सभी चीजों से क्या होगा, increase होगा किस चीज में, death में, मतलब कि बहुत बड़ी संख्या में लोगों की मौत होगी, अनाज के सिर्फ कमी की वज़े से क्या हुआ, अनाज की scarcity होई, क्या हुआ, प्राइस बढ़ गया, प्राइस दंगे में उसकी जान चली गई, तो यहाँ पर क्या हो गया, अन्तता उसकी मौत हो गई, समझ गया, तो यहाँ पर इस प्रकार से यहाँ पर subsistence crisis होता है, अब यहाँ पर आगे पढ़ते हैं हमारे सामने है topic 1.3, topic 1.3 क्या है, a growing middle class invasives into privileges, मतलब कि France जो है, France की समाज में एक नया वर्ग आता है, एक नया लोगों का समुह आता है, जिसको क्या कहा गया है, जिसको middle class कहा गया है, middle class का मतलब भहिया क्या, मतलब यहाँ पर simple है, हमने उपर देखा France की society का structure, उसमें हमने देखा, कि भाई देखो एक हैं, आपको clergy हैं, nobility हैं, जो कि क्या हैं, उपर बैठ नहीं, कुछ नहीं है, वो गरीब हो गए, लेकिन एक नया group आता है लोगों का, जो कि इनके बीच में है, ना तो वो बहुत ज़्यादा अमीर हैं, ना वो aristocracy में हैं, या फिर उस level के नहीं है, लेकिन वो इतने गरीब हमें नहीं हैं, कि वो भूखे मर जाएं, उनकी खासी वो पैसे कमा लेते हैं, वैसे लोगों को हम क्या कहेंगे, middle class कहेंगे, यह तो short में मैंने आपको समझा दिया, लेकिन आपका chapter आपसे क्या कहता है, आए पढ़ते हैं, तो कहता है कि in the past, peasants and workers had participated in the revolts against increasing taxes and food scarcity, यहाँ पर पहले के जमाने में, पहले के समय में, जो किसान थे, मजदूर थे, वो कई बार आंदोलन करते थे, चाहे वो खाने की कमी का आंदोलन हो, या फिर tax बढ़ने के खिलाफ आंदोलन हो, आंदोलन वो कई सारे करते थे, लेकिन, but they lacked the means and programs to carry out full-scale measures that would bring about a change in the social and economic order, लेकिन यह जो मजदूर और किसान थे न, इनके पास उतनी नहीं थे, या फिर हम कह सकते हैं, उतना education, या फिर समझ नहीं था, कि हम ऐसा आंदोलन कैसे करें, कि हमारे समाज में कोई बदलाव आ जाए, ये लोग आंदोलन करते थे, सेना आकर इनको पीट देती थी, घर भेज देती थी, पुलिस आती थी, पीट देती थी, घर भेज तो इनकी बात के कोई भेलू नहीं होती थी, इनके पास उतना समझ नहीं था, उतना education नहीं था, knowledge नहीं था, कि भाई, कैसे हम अपने देश में बदलाव ला सकते हैं। जो कि अमीर हो चुके हैं, जिनके पास education है, नई ideas भी है, समाज में बदलाव लाने का तरीका भी है, समझ भी है, तो ये लोग कौन थे भाईया, ये middle class ही थे, तो अब जरा सा समझते हैं कि ये जो middle class के लोग थे, ये आये कहां से भाई, ये लोग कहां से टपक पड़े, ये social groups, termed as, termed the middle class, who earned their wealth through and expanding overseas trade and from the manufacture of goods such as woolen and silk textile that were either exported or brought by the richer member of society, यहां पर जो लोग थे, वैसे लोग, जो कि trade में शामिल थे, जैसे कि भाई देखो, ये जिस समय की बात हो रही है, उस समय क्या हो रहा था, industrial revolution आ रहा था, उस समय में फ्रांस में बहुत सारी नई फैक्टरियां खुली, तो वहां के जो फैक्टरियों के मालिक थे, जो कि अपने समान बनवा कर विदेश में जाकर बेचते थे, या फिर किसी और तरीके से विदेश से कोई समान खरीद लाते थे, और अपने देश में महेंगे दामों पर बेच कर पायदा कमाते थे, तो इस प्रकार से ये लोग कौन थे, ये लोग ऐसे लोग थे, जो कि व्यापार के जरीए, ट्रेड के जरीए, काफी पैसा इन्होंने कमाया थ और ये कोई nobility के लोग नहीं थे, ये third state कहीं हो सकता है, कोई मजदूर होगा, कोई किसान होगा, जो कि trade करना सीख लिया, trade करने लगा और उसने क्या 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 काफी पैसे कमा लिया, तो वो लोग क्या बन गए, अमीर बन गए, तो कहां आगए भे है, middle class में आगए, इसके स state में आते थे, जो industrialist थे, वो भी third state में आते थे, लेकिन इसके अलावा कई सारे पढ़े लिखे लोग भी third state में आते थे, जैसे कि lawyers हो गए, administrative officials हो गए, सरकारी कर्मचारी वगरा हो गए, तो ये सभी लोग कौन थे, ये पढ़े लिखे लोग थे, जिनको चीजों की समझ थी जानकारी थी, जिनके पास ideas थे, ठीक है, all of these were educated and believed that no group in society should be privileged by birth, ये जो सभी लोग थे, चाहे ये working professionals हो, या फिर जो merchant हो, व्यापारी हो, traders हो, ये सभी लोग जो थे, अच्छे खासे समझ वाले थे, पढ़े लिखे थे, और ये सभी लोगों को ये विश्वास था, कि भाई, देखो, जो society है, society में किसी भी व्यक्ति के पास जन्वजात अधिकार नहीं होना चाहिए, मतलब, मतलब जो clergy में लोग बैठे हुए हैं, जिनके पिताजी नोबलीटी में थे, इसलिए वो लोग नोबलीटी में हैं, वैसा नहीं होना चाहिए, समझ गया, कहता कि rather a person's social position must depend on is his merit, हर व्यक्ति का social position, मतलब वो clergy में होगा, nobility में होगा, अधिकारी बनेगा, मंत्री बनेगा, वो इस बात से तै होना चाहिए, कि वो व्यक्ति का merit कितना है, वो उसको knowledge कितना है, समझ कितना है, इस बात से तै होना चाहिए, अब यहाँ पर देखिए, यह जो ideas थे, यह जो society का structure था, कि भाई देखो जन्मजात अधिकार नहीं होना चाहिए, हर व्यक्ति को बराबर का अधिकार होना चाहिए, merit पर हर व्यक्ति को पद मिलना चाहिए, यह विचार जन्ता के मन में कहां से आया भाई, यह विचार इन middle class के लोगों के मन में कहां से आया, तो इसके लिए आते हैं फिर कौन philosophers, कई सारे philosophers, तो यह जो philosophers है ना, इनके बारे में ठीक से पढ़ना, क्योंकि यह important है, इनसे question पूछा जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर कहता है कुछ नाम है, जैसे put forwarded by philosophers such as John Locke, Jean Jack Russo, इस प्रकार के जो philosophers थे, इनके द्वारा ये ideas सामने रखे गए थे, तो यहाँ पर जो यह नाम दिये गए है, नाम ठीक से ध्यान रखना important है, ठीक है, तो कहता है कि in his two treaties of government, Locke sought to refute the doctrine of divine and absolute right of the monarch, यहाँ पर देखिए, एक किताब है, कौन सी किताब, two treaties of government, यह किस ने लिखी है भाई, तो यह लिखी है John Locke ने, नाम, किताब का नाम और राइटर ध्यान रखिएगा, ठीक है, तो यहाँ पर two treaties of government में John Locke क्या कह रहे हैं, कह रहे देखो भाई, यह जो विश्वास है कि राजा, राजा है, कोई उसके सामने सवाल नहीं उठाएगा, कोई कुछ नहीं बोलेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए, वो इनसान है, उसके उपर हम सवाल उठा सकते हैं, उसके बारे में हम बात कर सकते हैं, ठीक है, इसके साथ ही, जो Jean जैक रूसो थे, उन्होंने आइडिया सामने रखा, क्या आइडिया रखा, कि भाई देखो यहाँ पर जो सरकार बननी चाहिए, सरकार बननी चाहिए, सोसल कॉंट्रेक्ट के आधार पर, पीपल और उनके रिप्रेजेंटेटिव के बीच में, मतलब कि एक प्रकार से वोट the spirit of the laws, इस किताब में जो Montescu थे, यह एक प्रकार से कहते हैं कि जो सरकार है, उसका मुखिया, या फिर उसका power एक जगह नहीं होना चाहिए, बलकि सरकार के power को कई अंगों में दिवाइड कर देना चाहिए, कई parts में दिवाइड कर देना चाहिए, यानि कि क्या कहता है, Montescu proposed a division of power within the government between the legislative, the executive and the judiciary. आज के समय में हमारे सिस्टम में, हमारे देश में यही idea follow होता है, अमेरिका में भी यही follow होता है, फ्रांस में भी यही follow होता है, क्या, कि भाई देखो जो judiciary है, यानि जो नियावपाली का है, जहां पर judge बैठते हैं, उसके उपर सरकार का control नहीं है, साथ में जो सरकार है, उसके उपर नियावपाली का control नहीं करती है, और साथ में जो parliament है, parliament के उपर ये दोनों control नहीं करते हैं, मतलब जो legislative है, यानि जो parliament है, जो कानून बनाती है, उसके उपर बाकी का control नहीं, ये इसका काम अलग है, क्या? कानून बनाना फिर जो executive है, जो की कानून को लागू करने का काम करती है मतलब जो सरकार है, वो एक प्रकार से free है, वो parliament को order नहीं देगा और parliament सरकार को order नहीं देगा, ठीक है इसके साथ ही जो judiciary है ये भी free है, ये parliament और सरकार judiciary को order नहीं देगा और judiciary इनके काम में दखल नहीं देगा, ये एक प्रकार से यहाँ पर ये तीन चीज़, तीन अंग इनके द्वारा बताए गए कि यहाँ पर होने चाहिए, सरकार के ठीक है, कहता है कि this model of government was put into force in the USA, ये जो idea independence from Britain, the American constitution and its guarantee of individual rights was an important example for political thinkers in France, इसके साथ ही जब America आजाद हो गया, America में वहाँ पर constitution बनाया गया, वहाँ पर America के लोगों के लिए एक जो basic rights का जो यहाँ पर guarantee of individual right, जो fundamental right का concept लाया गया उसको लेकर भी France में लोगों में बहुत ज़्यादा एक प्रकाश से discussion हुआ, उससे लोगों ने काफी inspiration लिया आगे कहता है कि the ideas of this philosophers were discussed intensively in the salons and coffee shop and spread among people through books and newspapers ये जो ये writers थे, ये philosophers थे, इनके जो ideas थे, जो इनके thoughts थे इनको लोग पढ़ते थे किताबों के जरीए, newspaper के जरीए पढ़ते थे और फिर उसको salon में बैठकर discuss करते थे, coffee shop में बैठकर discuss करते थे, उसके उपर debate होते थे, बाचीत होते थे, क्या ये सही है, गलत है, क्या होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, बहुत discussion होता था These were frequently read about in groups for the benefit of those who could not read, यानि जो लोग पढ़ नहीं सकते हैं, उनको group में बैठा कर, पढ़ कर सुनाया जाता था, कि देखो भाई, क्या बात हो रहा है, समझ लो, पढ़ लो, ठीक है यहाँ पर the news that Louis XVI planned to impose further taxes to be able to meet the expenses of the state generated anger and protest against the system of privileges जब Louis XVI ने क्या किया, तए किया कि हम लोग क्या करेंगे, tax बढ़ाएंगे तो tax बढ़ाने का ख़बर जब जनता तक पहुँचा, तो जनता जो थी, जिसके बीच में इस प्रकार के ideas पहुँच चुके थे, वो और भी गुस्सा होगा कि यार ये जो system है ना villages वाला, इसकी वज़े से दिखवा हम लोग को दिक्कत हो रहा है, वहाँ पर clergy के उपर tax नहीं बढ़ेगा, nobility के उपर नहीं बढ़ेगा, third state की आम जनता के उपर tax बढ़ेगा, लोग पूरे system को hate करने लगे, पूरे system के खिलाफ काफी ज़्यदा गुसा हो गए अब यहाँ पर old regime में क्या जीने का situation था उसके बारे में एक छोटी सी account है आप इसको खुद से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं इसके बाद हमारे सामने topic क्या है topic number two, the outbreak of revolution यानि revolution की सुरुवात कैसे हुई, क्या क्या घटनाए होई, यह सारी चीज़े आए जरा सा हम लोग पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं तो यहाँ पर आगे कहता है Lewis 16 had to increase taxes for reasons you have learned in the previous section तो भाई, Lewis 16th को tax क्यों बढ़ाना पढ़ा था यह हम पिछले topic में पढ़ चुके हैं तो आगे यहाँ पर कहता है कि how do you think he could have gone about doing this यानि कि tax बढ़ाने के अपने decision को वो कैसे लेता, कैसे इस कानून को, इस change को, इस बदलाव को वो लागू करता, ठीक है तो यहाँ पर कहता है कि in France of the old regime यानि France के पुरानी ववस्था में क्रांती से पहले जब राजा का शाशन था उस समय में जो राजा था, मुनार्क था did not have the power to impose taxes according to his will alone यानि कि राजा का शाशन तो था लेकिन राजा अपनी मर्जी से tax लागू नहीं कर सकता था नया tax लागू नहीं कर सकता था यानि कि tax वो ना तो बढ़ा सकता था ना ही कोई नया tax वो लागू कर सकता था rather he had to call a meeting of the state general which would then pass his proposal for new taxes राजा को अगर tax बढ़ाना है या फिर नया कोई tax लागू करना है तो राजा को एक meeting बुलाना पड़ता ये meeting होती state general की meeting जहां पर ये state general में बैठने वाले जो लोग होते वो राजा के proposal पर चर्चा करते और फिर उसको पास करते कि भाई या नया tax लागू हो गए या फिर नहीं होगा अब ये state general क्या है भाई तो कहता है कि the state general was a political body to which the three states sent their representatives state general एक political body थी एक सभा थी जिसमें तीनों state अपने representative को भेजते थे यानि clergy यानि की first state, nobility यानि second state और साथ में third state जो की peasants थे या फिर आम लोग थे ठीक है However the monarch alone could decide when to call a meeting of this body the last time it was done was in 1614 अब यहाँ पर ये state general जो है उसके पास power है कि वो tax को लागू कर सकता है tax बढ़ा सकता है राजा के proposal पर उन्हों डिसकस करके okay या फिर not okay कह सकता है लेकिन इस state general की meeting कब बुलाई जाएगी ये चीज जो है राजा की मरजिश होगा यानि राजा को जब भी tax बढ़ाना है तब राजा ये meeting बुला लेगा और अपने proposal को रखेगा फिर state general उसको पास करेगी फिर वो चीज़े लागू हो जाएंगी ठीक है अब यहाँ पर क्या हुआ कि 5th मई 1789 5 मई 1789 को Louis 16 called together an assembly of the state general to pass proposal for new taxes 5 मई 1789 को state general का meeting बुलाया गया Louis 16th के द्वारा ताकि जो tax बढ़ाना है नए tax tax लागू करने है उसको एक प्रकार से proposal को पास कराया जा सके a resplendent hall in Versailles was prepared to host the delegates यानि एक वर्साई में बहुत शांदार बहुत एकदम चमकिला बहुत भव्यमहल तैयार किया गया ताकि सभी जो delegate आने वाले थी state general में उन सभी को एक प्रकार से host किया जा सके the first and second states sent 300 representatives each यहाँ पर state general में यह प्रावधान था कि जो first और second state होंगे उनके 300 representative आएंगे साथ में यहाँ पर जो third state के लोग होंगे उनके 600 representative आएंगे यह प्रावधान था ठीक अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो first और second state के जो 300 लोग आये दोनों के 300 इन दोनों state के लोगों को बैठने के लिए कुरसियां दी गई एक हाल के दोनों तरफ में अब वहीं जो यहाँ पर 600 members आए यहाँ पर third state के इन 600 members को उनके पीछे खड़ा कर दिया गया मतलब सामने राजा बैठा है एक तरफ पूरा first state बैठ गया कुरसी पर line लगा के दूसरी तरफ line लगा कर second state के लोग बैठ गये और जो third state के 600 लोग आये उनको दोनों तरफ कुरसियों के पीछे खड़ा कर दिया गया इस प्रकार से वहाँ पर ववस्था किया गया अभाई third state में जो लोग थे वो कई तरह के थे कुछ लोग पढ़े लिखे थे, कुछ लोग गरीब थे, कुछ लोग किसान थे, कुछ लोग मजदूर थे तो यहाँ पर third state के जो पढ़े लिखे और अमीर लोग थे वो एक प्रकार से सभी third state के लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे थे, सामने जो कर रहे थे, ठीक है अब यहाँ पर इसका reason क्या था? reason यह था कि जो third state के जो किसान थे, artisans थे, women थी, महिलाएं थी उनको assembly में entry denied था, मतलब वो entry assembly में नहीं जा सकते थे state general में आकर वो नहीं शामिल हो सकते थे, ठीक है लेकिन, लेकिन यहाँ पर जो third state के representative थे उन सभी ने क्या किया? इन सभी लोगों की, यानि जो भी किसान थे, मजदूर थे, artisans, कारिगर वगएरा थे, महिलाएं थी उन सभी के grievances यानि तकलीफों और demand को list बनाया अलग-लग हिस्सों से किसानों ने, महिलाओं ने, मजदूरों ने या फिर जो कारिगर थे उन सभी ने एक प्रकार से भेजी थी अब यहाँ पर इन 40,000 letters को अपने साथ लेकर ये जो 600 representative थे अपने साथ लेकर कहां पहुँचे, वर्साय के महल में और वहाँ पर state general के meeting में इसको लेकर पहुँचे voting in the state general in the past had been conducted according to the principle that each state had one vote अब यहाँ पर state general में vote करने का भी तरीका पहले से defined था कि भाई किसको कितना vote मिलेगा, कैसे vote होगा ये पहले से तैथा यहाँ पर state general में ये ववस्था थी कि जो तीनों state है ना, तीनों state के पास एक एक vote होगा मतलब कि first state के तीन सो लोग हैं, discussion करेंगे, लेकिन vote को कितने मिलेंगे first state मिलकर one vote करेंगा, इसी प्रकार से second state के जो लोग होंगे उनकी संख्या भले ही 300 हो, लेकिन वो सभी मिलकर सिर्फ एक vote डालेंगे इसी प्रकार से जो third state के 600 लोग हैं, उनकी संख्या 600 है लेकिन वो vote सिर्फ एक देंगे, third state का पूरा एक vote जाएगा तो इस प्रकार से तीन vote होगा, और तीन मेंसे दो vote जिस भी बात के उपर हुआ, कि भाई, tax लागू करना है या फिर नहीं लागू करना है वो बातमान लिया जाएगा, यह ववस्था था वोटिंग का, यह system चला आ रहा था और यहाँ पर this time to Lewis 16 was determined to continue the same practice Lewis 16 ने कहा कि देखो भाईया इसी तरीके से वोटिंग होने वाला है, सब कोई जान लो ठीक है, अब यहाँ पर जो third state के member थे, उन्होंने demand किया कि यह जो वोटिंग है न यह तरीका सही नहीं है तीनों state के पास एक वोट यह सही नहीं है, यह ऐसा नहीं होना चाहिए और यहाँ पर होना क्या चाहिए, कि assembly में जितने भी लोग हैं, वो सभी एक एक वोट करें मतलब, first state के हरेक आदमी एक एक वोट डालेगा, second state का हरेक आदमी एक एक वोट डालेगा और इसके साथ ही third state का भी हरेक आदमी जो की assembly में मौजूद है, वो एक एक वोट डालेगा कुल मिलाकर assembly में कितने वोट पड़ेंगे, 300, plus 300, plus 600, कुल मिलाकर 1200 वोट पड़ेंगे समझ गए, 1200 वोट यहाँ पर डाले जाएंगे, assembly में बैठे सभी लोगों के द्वारा अब यह बात है कि यह ववस्था यहाँ पर third state के लोगों के मन में कैसे आई, कहां से आई तो यह ववस्था या फिर यह जो विचार था third state के लोगों के मन में आया वो यह था कि this was on the democratic principles put forward by philosophers like Russo in his book The Social Contract यह जो विचार था, voting का विचार, democratic system का विचार, यह विचार Russo, Genji Crusso के द्वारा The Social Contract किताब में दिया गया था यह question आप से पूछेगा, यह point ध्यान रखिएगा, ठीक है अब यहाँ पर बात है कि जब यह बात third state के लोगों ने राजा के सामने रखी तो राजा ने इस idea को, इस विचार को, इस proposal को पूरी तरीके से खारिज कर दिया बोला कि नहीं ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, जैसे चला आ रहा है, वैसा ही होगा और तुमको यह बात माननी पड़ेगी तो इस चीज के विरोध में जो third state के लोग थे, वो प्रोटेश्ट में assembly से बाहर चले गए और आगे के process में वो सामिल नहीं हुए बोले कि भाईया जब हमारी बात मानी ही नहीं जाएगी, तो हम लोग यह assembly में करेंगे का इसलिए चलो बाहर, यहां नहीं रहे हमार, समझ गए? तो इस प्रकार से assembly में बैठे third state के सारे लोग बाहर आ गए अब यहाँ पर कहता कि the representative of the third state viewed themselves as spokesman of the whole french nation अब यहाँ पर यह जो 600 लोग थे न, इनके मन में confidence बहुत था यह खुद को मान रहे थे कि भाईया देखो हम लोग केवल third state को represent नहीं कर रहे हैं ऐसा नहीं है कि अपने जो लोग हैं सिर्फ इनको represent कर नहीं हम लोग France के representative हैं France की जनता, France के सभी लोगों को हम लोग represent कर रहे हैं यह इनके मन में विचार था और ऐसा खुद को यह देखते थे इसलिए इन्होंने क्या किया On 20 June, they assembled in the hall of an indoor tennis court in the grounds of Versailles Versailles के एक indoor tennis court में यह जमा हुए वहाँ पर एक प्रकार से इन्होंने meeting किया They declared themselves a national assembly इन्होंने खुद को national assembly घोसित कर दिया यह जो 600 लोग है जो कि third state के लोग हैं यह क्या है? France की national assembly है यह लोग पूरे France के लिए कानून बनाएंगे France का discussion करेंगे और यह पूरे France को represent करने वाले लोग हैं ऐसा इन्होंने खुद को declare कर दिया और साथ में यह कसम खाई कि यह लोग तब तक disperse नहीं होंगे तब तक एक प्रकार से हटेंग नहीं जब तक यह France के लिए एक नया constitution नहीं बना देते हैं जो कि राजा के power को limit करेगा राजा को control में करके रखेगा ऐसा इन्होंने कसम खाया ठीक है? और इनको lead करने वाले जो leader थे उनमें एक leader का नाम था मिराबियू और दूसरे leader का नाम था आबे-सिये अब यह मिराबियू और आबे-सिये के बारे में थोड़ा सा आपो जानमा important है क्योंकि इनसे question पूछता है ठीक है? अब यहाँ पर कहता कि जो मिराबियू था वो एक noble family में था यानि कि जो second state था उसका एक member था लेकिन उसको मानना था उसका मानना था उसका विश्वास था कि यह जो feudal system है यह खतम होना चाहिए जन्म आधारिज जो अधिकार है वो खतम होने चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए इसके लिए उन्होंने क्या क्या एक journal निकाला और साथ में भीड के सामने काफी सारे species भी दिये जब वर्साय में assembly जमा हुई थी वहाँ पर इसने species वगेरा भी दिये थे अब इसी प्रकार से आबेस यह जो था वो एक priest था मतलब कि first state से वो belong करता था लेकिन ये भी इसी बात में believe करता था कि ये जो ववस्था है feudal system है सही नहीं है इसको खतम करना चाहिए अब इसने एक बहुत ही influential pamphlet में लिखा था जिसका नाम था what is the third state तो यहाँ से question पूछता है कि what is the third state नामक pamphlet किसके दोरा लिखा गया था तो ABCN आप नाम लिख सकते हैं ठीक अब यहाँ पर जिस समय ये पूरी ववस्था चल रही थी मतलब कि assembly बन रहा है या फिर state general का meeting हो रहा है सब चीजे हो रही है ना कहां हो रहा है 13 में हो रहा है सारा चीज वरसाई में हो रहा है तो यहाँ पर जिस समय ये सारी चीजे हो रही थी और उसके बाद national assembly वरसाई में अपना constitution बनाने में लगी हुई थी यानि third state के जो leader थे वो constitution बनाने में लगे हुए थे उस समय में बाकी का पूरा France एकदम उथल पुथल था पूरे France में दंगे की इस्तिती थी लडाई जगडे की इस्तिती थी पूरे France में बहुत ही कौतुहल मचा हुआ था A severe winter had meant a bad harvest सर्दी बहुत कड़ी आई थी जिसकी वज़ा से फसल खराब होने वाली थी ठीक है The price of bread rose यानि की bread के कीमत क्या हो गए बढ़ गए फिर से Bread के कीमत बढ़ गए भाई तो क्या हुआ यहाँ पर जनता को दिक्कत शुरू हो न हुआ यानि जो गरीब लोग थे उनके सामने तकलीफ आने लगी अब यहाँ पर कुछ लोग थे ऐसे जो की मुनाफा खोर थे मतलब की यहाँ पर उन्होंने क्या किया जैसे जो बेकर्स थे जो की bread बना कर बेचते थे उन्होंने सोचा की यार मेरे पास bread है bread मैं 10 रुपए का बेचूं तो क्या गरता हूँ मुझे कम फाइदा होगा मैं 20 रुपए का कर देता हूँ तो यहाँ पर बेकर्स ने क्या किया इस सिचूएशन को देखते हुए कि bread की कमी है bread का कीमत महंगा है उसको जमा करना शुरू कर दिया जमा खोरी करना शुरू कर दिया और उसको महंगे दामों पर बेचना शुरू कर दिया और यहाँ पर क्या हुआ कि कई दिनों तक, कई घंटों तक लाइन में बेकरी के बाहर ब्रेड लेने के लिए लाइन में लोग लगते थे कि भाई ब्रेड मिल जाए तो कई दिनों तक यहाँ पर यह सिलसिला चला लेकिन एक दिन क्या हुआ कि जो भीड थी, वो लाइन में खड़ी थी बेकरी के सामने ब्रेड लेने के लिए उसका जो पेशिंस था ना वो जवाब दे गया और यहाँ पर क्या हुआ, जो महिलाएं खड़ी थी उन्होंने बेकरी यानि जो शॉप्स थे उनके उपर हमला कर दिया और वहाँ पर एक प्रकार से लूट पाट की घटना हो गई और उसी समय में जो राजा था उसने अपने सैनिकों को पैरिस में आने का आदेश दिया था और उसके बाद 14 जुलाई को जो गुसाई हुई भीड थी उसने क्या किया बास्तील के किले को गिरा दिया तो ये एक प्रकार से बैग्राउंड था कि भाई क्या हो रहा था यानि कि 14 जुलाई की घटना के बारे में तो हम समझ चुके हैं कि 14 जुलाई को क्या हुआ था लेकिन 14 जुलाई के पीछे क्या हुआ था वो आप अभी तक समझ गया यानि France की Society कैसी थी क्या problem थे उसके बाद Tax क्यों बढ़ाना पड़ा Tax बढ़ाने के लिए क्या हुआ Tax बढ़ाने के लिए State General बुलाए गया थार्ड इस्टेट के लोग जो लोग थे वो नाराज हो गए वो National Assembly बनाने बाहर आ गए ये सारी problems की वजद से यहाँ पर क्या हुआ 14 जुलाई की घटना हो गई ठीक है अब यहाँ पर क्या हुआ यह तो 14 जुलाई की घटना जो हमने पढ़ी यह हुआ कहाँ पर Paris में यानि कि city में शहर में हुआ इसी प्रकार से जो देहाती इलाके थे आसपास के गाउं के इलाके थे France के दूसरे गाउं के इलाके थे वहाँ पर यह rumors फैल गए अफवाफ फैल गए लोगों के बीच में कि देखो यहाँ पर जो manner है manner मतलब क्या होता है manner मतलब यहाँ पर दिखाया गया है an estate consisting of lord's land and his mansion यानि की एक परकार से आप कह सकते हैं farm house सुना है आपने जहाँ पर क्या होता है बहुत बड़ा जमीन होता है खेती का जमीन और उसके बीच में एक बंगला होता है तो यहाँ पर जो एक तरीके से जो यहाँ पर landlord थे जमीन के मालिक थे जमीनदार जिनको हम कह सकते हैं तो ऐसा अफवा फैल गया कि यह जो manner है मतलब manner के जो lords है यानि जो जमीनदार लोग है उन्होंने band of brigands brigands यानि की एक परकार से गुंडों को hire किया है कि वो क्या करेंगे वो आएंगे और किसानों के पके हुए फसल को बरबाद कर देंगे ऐसा अफवा गाओं गाओं में फैल गया सभी गाओं में फैल गया तो भाई किसान तो गुसा होगा कि भाई मैंने फसल हुगाया है तुम लोग आकर बरबाद कर दोगे तो इस बात से किसान जो थे वो बहुत ज़ादा गुस्सा हो गए और किसान एक प्रकार से डरे हुए भी थे गुस्सा भी थे इस वज़े से क्या हुआ जो किसान थे उन्होंने क्या किया कई जिलो में, कई गाओं में, कई इलाकों में यहाँ पर जो चिटेक्स थे उन पर हमला कर दिया अब यह चिटेक्स क्या है भाई चिटेक्स की बात करें तो यह एक प्रकार से किला हम कह सकते हैं यह राजा का या फिर जो नोवल मैन का किला होता है उसकी बात यहाँ पर की जारी है यानि कि जो जमिंदार थे उनके किलो पर हमले होने लगे और यहाँ पर जितने भी grains थे जो कि जमा करके रखे गए थे इन किलो में उनको loot लिया गया इसके साथ ही जितने भी documents थे जो कि manorial dues से जुड़े हुए थे उनको खतम कर दिया गया अब यह manorial dues का मतलब क्या मतलब की एक प्रकार से देखिए जो जमिंदार है जमिंदार के पास पूरा गाओं का मालिक है वो पूरे गाओं का जमीन का उसने किसी किसान को जमीन दिया कि भाईया देखो एक साल तक तुम खेती करना उसके बदले सौ रुपय दे देना तो सौ रुपय क्या है? मैनorial dues है ठीका? समझ गए? तो आगे कहता है कि a large number of nobles fled from their homes many of them migrated to neighboring countries यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में जो nobles थे जो एक प्रकार से जो aristocracy के लोग थे वो देश छोड़ कर भागने लगे अपने इलाके तो छोड़िये बगल के देश पर जाकर वो एक प्रकार से बसने लगे अब यहाँ पर देखे यह जो तस्वीर आपको दिखा रहा है यह एक प्रकार से तस्वीर दिखा रहा है कि कहां कहां पर दंगे हुए थे कहां से कहां दंगा फैला था जैसे यहाँ पर जो हरा रंग आपको दिख रहा है हरे रंग का मतलब वहाँ पर किसी प्रकार का दंगा वगरा नहीं हुआ था किसानों ने कोई हमला नहीं किया था जो यहाँ पर जो लाल रंग में दिख रहा है वो एक प्रकार से 1789 की सुरुवात में ही यहां यहां हो गया थे एक प्रकार से दंगे और इसके बाद यहां पर spread किस तरफ से किस तरफ किसानों के बीच में यह पूरा अंदोलन फैला था यह आप यहां पर देख सकते हैं यह तस्वीर आपके किताब में हैं आप असानी से इसको एनलाइज कर सकते हैं अब इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे यहां पर कहता है कि faced with the power of his revolting subjects यानि कि जब यहां पर राजा ने देखा कि हमारी प्रजा हमारे खिलाफ आंदोलन पर उतर गई है हमारा एकदम दुस्मन बन चुकी है तो राजा ने क्या किया राजा ने एक प्रकार से national assembly को recognize कर लिया बोला कि ठीक है third state के लोगों ने national assembly बनाई है हम उसको माननेता देते हैं वो पूरे देश के लिए कानून बनाएगी चलो अब तो कोई दिक्कत नहीं है ना अब तो तुम्हारे हाथ में सारा चीज आ गया तो यहाँ पर जब national assembly को recognize कर लिया गया और उसने ये accept कर लिया कि राजा के power के उपर अब constitution का control होगा जो की national assembly के द्वारा बनाया जाएगा तो उसी के साथ क्या हुआ जो 4 अगस्त 1789 को जब national assembly के पास power आ गया तो national assembly ने कई सारे decision लिये क्या decision लिया तो यहाँ पर कहता कि the assembly passed a decree abolishing the feudal system of obligation and taxes सबसे पहले तो assembly ने यहाँ पर feudal system को खतम कर दिया यहाँ पर जो पुरानी ववस्था थी taxes की feudal system से जुड़ी हुई उन सब को खतम कर दिया गया और साथ में जो clergy के member थे उनको अपने privileges को छोड़ने पर मजबूर किया गया यानि जो जन्म आधारित privileges थे फर्स state के उसको खतम कर दिया गया इसके साथ ही जो तिथी tax था उसको abolish कर दिया गया और साथ ही जो चर्च के द्वारा जमीन जर्च के कंट्रोल में जो जमीन थी जीन जमीन के मालिक चर्च थी उसको भी सरकार ने अपने कबजे में ले लिया तो इसकी वज़से क्या हुआ इन सभी decision की वज़से जो सरकार थी उसके पास तुरंत ही दो बिलियन लिवरे की संपत्ती आ गई जो सरकार का खजाना खाली था सरकार एकदम कमजोर थी पैसे नहीं थे उसके पास तुरंत ही दो बिलियन लिवरे की संपत्ती आ गई कहां से भाई या चर्च के पाँ जितनी भी जमीन थी उसको छीन कर उसको अपने कबजे में लेकर और साथ में जो तिथ टैक्स था ये सारी चीज़े भी अलग से खतम कर दी गई थी ठीक है अब यहां पर आगे हमारे सामने टॉपिक है टॉपिक नमबर 2.1 फ्रांस बिकम्स अ कॉंस्टिशनल मोनार्की तो आगे यहां पर कहता है कि दर नैशनल असिम्बली कंप्ली दर ड्राफ्ट अफ दर कॉंस्टिशन इन 1791 यहां पर जो नैशनल असिम्बली थी उसने क्या किया constitution बनाने का काम शुरू किया अब यहाँ पराबुली का सर वो तो राजा ने accept कर लिया था ना राजा नहीं यहाँ तो constitution एकसेट कर लिया था नई यहाँ पे राजा ने यह accept किया था कि national assembly जो भी constitution बनाएगी उसके हिसाब से मैं चलूंगा constitution बनाने का काम यहां पर National Assembly ने शुरू किया था लेकिन वो complete कब हुआ Constitution बायाने का काम complete हुआ 1791 में ठीक है अब इस आगे कहता है its main object was to limit the powers of the monarch Constitution का सबसे शुरू और सबसे main मक्षद था कि राजा के निरंकुष शाषन को control किया जाए यहां पर यह जो विचार पहले भी हमने पढ़ा है कि power को एक center पर ना रखके divide कर देना चाहिए इसी विचार पर यहां पर नया ववस्था बनाया गिया कि जो power था government का उसको तीन हिस्सों में तीन जगों पर center में डाल दिया गया This made France a constitutional monarchy France इसके वज़े से क्या बन गया constitutional monarchy बन गया constitutional monarchy का मतलब क्या मतलब भाया देश में राजा है लेकिन जो राजा है वो अपनी मर्जी से काम नहीं करेगा बलकि समिधान के हिसाब से constitution के हिसाब से काम करेगा ऐसा एक देश बन गया क्या France ठीगा अब इसका एक सबसे अच्छा उदारण है कि जिसको कि आप UK जानते है या फिर Britain जानते है यह जो देश है न यहाँ पर भी आज के समय में राजा कशाशन है यानि King Prince प्रिंस आपने नाम सुना होगा वहां के महरानी का देथ हो गया तभी उनके बेटे राजा बने है ठीगा? तो यहाँ पर UK देश में क्या है? यहाँ पर जो है जो देश है उसमें संसद है, Parliament है MPs है, Democracy है, सब चीज है लेकिन उस देश में राजा भी है क्यों भाई? क्योंकि Constitutional Monarchy है राजा अपनी मर्जिसे कुछ नहीं कर सकता है उसको Constitution के हिसाब से चलना होता है ठीग है? अब यहाँ पर यह जो फिगर है नीचे इस फिगर में हम समझेंगे कि यह जो नया Political System था यह काम कैसे करता था इसको आपको ज़रा सा समझना होगा इसमें आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा देखिए यहाँ पर जो यह नया सिस्टम लाया गया फ्रांस में इसमें यह तै किया गया कि भहिया देखो जो सरकार बनेगी मतलब कि जो National Assembly होगी उसको voting के जरिये चुना जाएगा ठीक है अच्छी बात है बहुत अच्छी बात है लेकिन यहाँ पर यह प्रभाव जो चा था मतलब यह जो पावर था voting का अधिकार था यह सभी लोगों को देश में नहीं दिया गया अब यहाँ पर क्या हुआ जो यह देश था देश की जो जनता थी उसको दो हिस्सों में बाट दिया गया एक हुए active citizen चीश साल हो, पचीश साल और साथ में जो tax देते हों वही लोग क्या करेंगे वही लोग vote देने का अधिकार रखेंगे और यही vote जिनके पास voting का अधिकार होगा उनको क्या कहा जाएगा active citizen कहा जाएगा वो लोग active citizen होगे तो कुल मिलाकर 2,80,000,000 अबादी थी उसमें से 40,000,000 लोग active citizen थे जो की vote देने का अधिकार रखते थे अब इसके बाद यहाँ पर जो passive citizen हुए उनमें आपको कोई भी voting का अधिकार नहीं था मतलब कि जो लड़के या फिर मर्द main जो थे जो की tax नहीं भरते थे उनको ये right नह इनकी अबादी कितनी करीब 3,000,000,000 हो गए इसके अलावा जो महिलाएं थी उनको भी vote देने का अधिकार नहीं था जो बच्चे थे उनको भी नहीं था और 25 साल से कम उम्र के लोगों को vote देने का अधिकार नहीं था ये system समझ गए कि France की सभी जनता में से 25 साल की उम्र से ज अब ये जो active citizen है ये क्या करेंगे ये भाई आब vote देंगे अब vote देने के लिए इनके डारेक्ली ऐसा नहीं था कि ये लोग vote देकर सिधे national assembly नहीं चुनते थे नहीं ये लोग चुनते थे electors यानि ये जो active citizen है ये लोग vote देंगे और electors चुनेंगे जिनकी संख्या कितनी और इन 50,000 लोगों के द्वारा फिर 745 मेंबर वाली एक national assembly vote के द्वारा फिर से चुनी जाएगी जो की national assembly होगी जो की कानून बनाने का काम करेगी और साथ में राजा के उपर control भी रखेगी ठीक है राजा और ministers के उपर तो national assembly क्या हो गया भी या legislature मतलब कि ये कानून बनाने का काम करेंगे ये लोग ठीक है अब यहाँ पर जो राजा है राजा का power जो है वो limit कर दिया गया कैसे क्योंकि राजा जो है वो constitution के हिसाब से चलेगा अपनी मर्जी से वो काम नहीं करेगा और साथ में जो ministers होंगे वो national assembly के दोरा ही एक प्रकार से control के जाएंगे ठीक है तो यहाँ पर यह हो गया executive executive मतलब किया मतलब जो कानून को लागो करवाता है simple भासा में कि भाई देखो यहाँ पर हमारे देश में जो प्रधान मंत्री होते हैं जो मंत्री होते हैं जो सरकारी अधिकारी होते हैं जो यहाँ पर police में लोग होते हैं office में काम करते हैं यह लोग कि में आते हैं, executive में आते हैं, यह सभी लोग executive में आते हैं, तो यहाँ पर executive के उपर control किसका है भाई, pargament का control है, अब इसी प्रकार से जो judges होंगे, जो judiciary होगी, इनको जनता vote दे कर चुनेगी, जनता में कौन active citizen, vote दे कर चुनेगे, और judiciary को ना तो legislature प्रभावित कर सकता है, और नहीं राजा प्रभावित कर सकता है, यह अपने में free है, ठीक है, अब यहाँ पर एक चीज इसमें special है, यह है, कि यहाँ पर यह प्रावधान रखा गया था, कि ऐसा नहीं है कि national assembly जो भी करने से मना कर सकता था, यह पावर राजा के पास था, ठीक है, अब यहाँ पर आगे यही चीज कहता है, कि the constitution of 1791 wasted the power to make laws in the national assembly, यानि कि 1791 के constitution के हिसाब से, जो यहाँ पर कानून बनाने का अधिकार था, वो national assembly के पास था, जो कि indirectly elected थी, तो भाई कैसे election होता था national assembly का, वो तो आपने समझ लिया, मैंने समझा दिया, daddy, citizens voted for a group of electors यानि 50,000 electors के लिए जनता vote करती थी, और यह 50,000 electors फिर क्या चुनते थे, assembly चुनते थे जिनकी members कितने थे, 745 members से, ठीक है, not all citizens have ever had the right to vote, सभी जनता को vote देने काधिकार नहीं दिया गया था, only men above 25 years of age who paid taxes equal to at least 3 days of laborers wage were given the status of active citizen, यानि कि 25 साल की उम्र से जादा वाले जो men थे, जो कि तीन दिन की मजदूरी के बराबर tax भरते थे, उनको active citizen का दरजा दिया गया था, और वही लोग vote दे सकते थे that is, they were entitled to vote, the remaining men and all women were classed as passive citizen जो बाकी के जो मर्द हुए, मतलब जो tax नहीं भरते हैं, या फिर पचीस साल से कम उम्र है, और साथ में महिला हैं, इन सब को क्या कहा गया? पैसिव सिडिजन कहा गया आगे कहता है कि to qualify as an elector and then as a member of assembly, a man had to belong to the highest bracket of taxpayer अब यहाँ पर एक बात समझे कि यहाँ पर अगर आपको elector बनना है, मतलब कि assembly में चुनने के लिए जो elector है, वो बनना है या फिर national assembly में जाकर बैठना है तो आपको वहाँ पहुँचने के लिए सबसे ज़्यादा taxpayer वाले bracket में आना होगा मतलब देखिए हमारे देश में income tax होता है, income tax में क्या होता है, होता है कि भाई देखो जिसकी income 5 लाग तक है उसको tax नहीं भरना है, कुछ भी नहीं भरना है जिसकी 5 लाग से लेकर 10 लाग तक है वो 15% भरेगा, जिसकी tax जो 10 लाग से 15 लाग देता है वो 20% भरेगा और 15 लाग से उपर जो देता है वो 30% भरेगा, ऐसा कुछ system चलता है, अब ये accurate नहीं है, मुझे पता है, लेकिन मैं समझाने के लिए बोल रहा हूँ कि दो भाई देखवा ऐसा है, अब अगर आप tax देते हैं, माली जी इतना समातर 15% of tax देते हैं, थोड़ा सा tax देते हैं, जैसे 3 दिन के मजदूरी का नियम है न, आप 5 दिन की मजदूरी के बराबर tax देते हैं फ्रांस में, तो आप जाकर assembly में नहीं बैठ सकते हैं, समझ गय आप अगर हो सकता है कि 100 दिन की मजदूरी के बराबर अगर tax देते हैं, तभी आप जाकर assembly में बैठ सकते हैं, ऐसा यहाँ पर फ्रांस में नियम किया गया था, मतलब कि आप सबसे ज़्यादा tax देने वाले होंगे, तभी आप फ्रांस की assembly में जाकर बैठेंगे, उस assembly का हिस होंगे, नहीं तो आप जाकर वहाँ नहीं बैठ सकते हैं. समिधान बनाया गया, तो समिधान के सुरुवात में ही एक ववस्था किया गया declaration of rights of man and citizen, यानि यहाँ पर जो देश के नागरिक हैं, उनको क्या दिया गया, कुछ basic fundamental rights दिये गया, कि भाई देखो आपको जीने का अधिकार है, आपको कुछ भी बोलने का अधिकार है, आपक एक basic कहा गया कि भाई, ये कोई भी चीज, जो है, ये चीजें कोई भी नहीं छीन सकता है, ये हर एक नागरिक को मिलना ही चाहिए, ऐसा यहाँ पर ववस्था किया गया, ठीक है, अब यहाँ पर आपको the declaration of rights of man and citizen यहाँ पर दिये गया है, आप इनको यहाँ पर पढ़ सकते आपको, जो important political symbols हैं, ये आपको ध्यान में रखना जरूरी है, कि भाई, कौन सा symbol किस चीज को denote करता है, ये ध्यान रखिए, पहला है broken chain, ये एक प्रकार से freedom को denote करता है, bundle of rods and corn, ये एक प्रकार से strength lie in unity denote करता है, the eye with a triangular radiating light, ये एक प्रकार से ignorance को, दूर भगाने को denote करता है, writing it still to form a ring, ये एक प्रकार से eternity को belong करता है, शो करता है, red figan है, cap, cap won by a slave upon becoming free, free होने को ये symbol denote करता है, blue, white, red, the national color of France, personification of law, the law tablet, एक प्रकार से equal, the law is the same for all and all are equal before rating, मतलब equality को denote करता है, equality before law, अब इसके बाद यहाँ पर हमारे सामने है topic number 3, topic number 3 कहता है, France abolishes monarchy and becomes a republic, तो आखिर हमें इस topic में यहाँ पर पढ़ना किया है, तो यहाँ पर हमें यह समझना है, कि जो अभी तक घटनाए हमने देखी, उसके बाद जो France था, France में monarchy को खतम कर दिया गया, और France एक republic country बन गया, अब यह republic का मतलब क्या होता है, यह हम लोग समझ लेते हैं, जैसे इंडिया क्या है, एक republic है, क्यों भाई, republic क्यों है, क्योंकि यहाँ पर जो देश का सबसे उचा पद है, जो की होता है राष्टपती का पद, उस पद पर जो वेक्ती बैठेगा, वो एक आम आदमी होगा, आम इंसान चुनाव जीत कर वहाँ पर बैठ सकता है, लेकिन तो वो देश क्या है, वो देश मुनार्की है, republic नहीं है, उदाहरण के लिए हमारा इंडिया क्या है, इंडिया एक republic country है, चाइना भी republic country है, चाइना democratic country नहीं है, लेकिन चाइना republic country है, क्यों, क्योंकि चाइना का जो प्रेसिडेंट है, वो एक आम इंसान होता है, राज तंत नहीं चलता है, मतलब पिता जी, उसके बाद बेटा जी, उसके बाद उनका बेटा जी, ऐसा नहीं होता है, तो यहाँ पर यह दोनों क्या हो गए, भाई, Republic Country हो गए, लेकिन जो United Kingdom है, यानि England है, Britain है, यहाँ पर आपको डेमोक्रेसी है, लेकिन यह Country Republic नहीं है, बलकि यह Country मोना की Country है, मतलब की राजा कशाशन है वहाँ पर, ठीक है, अब हम देखते हैं कि आगे क्या-क्या चीजे हुई, क्या-क्या बाते हुई, तो कहता है कि the situation in France continued to tense during the following years, यानि कि जो 1791 की घटना हुई, वो सारी चीजे हुई, Constitution लागू हो गया, उसके बाद भी जो चीजे थी, वो लुईस 16 had signed the Constitution, he entered into secret negotiations with the King of Prussia. वो फ्रांस का राजा था, लुईस 16, उसने क्या किया, अपने पडोसी देश, प्रशा के राजा के साथ बातचीत करनी शुरू कर दी, कि भाई क्या करो, मेरी राजगदी जा रही है, भाई मुझे मदद करो, मुझे हेल्प करो, मुझे यहाँ से बचाओ, नहीं तो मैं मार जाओंगा, मेरी राजगदी चली जाएगी, और हो सकता है, आगे चल कर तुम्हारे देश में भी आंदोलन हो जाए, तो यहाँ पर क्या हुआ, प्रशा के राजा के साथ, यहाँ पर जो लुई 16 था, वो बातचीत करने लगा, किस चीज के लिए बातचीत करने लगा, ताक कि अपने देश में जो आंदोलन है न, उसको खतम किया जा सके। सभी यूरोप के जो पडोसी देश थे न, वो चिंतित थे, पडोसी देश चिंतित थे, नहीं, पडोसी देश के जो राजा थे न, वो लोग चिंतित थे, कि यार जैसा फ्रांस में हुआ है, वैसा हमारे देश में भी हो सकता है, इसलिए क्या करना होगा, फ्रांस में हम लो रखना है और सारे इवेंट को वहाँ पर हमारी सेनाएं जाके खतम कर देंगे ठीक है लेकिन इन चीजों के होने से पहले जो नैशनल असेंबली थी फ्रांस की उसने 1792 के अप्रिल में एक वोटिंग करवा दी मतलब कि ये प्लान तो तयार था कि भाई पडोसी देश की सेना आएगी कहाँ पर फ्रांस में लेकिन सेना आने से पहले ही अप्रियल 1792 में फ्रांस की नैशनल असेंबली ने ये वोटिंग करवाया कि हम लोग क्या करते हैं हम लोग प्रशा और आउस्ट्रिया के खिलाफ युद्ध शुरू करते हैं मतलब यहाँ पर राजा प्लान बना उन लोगों के साथ और इससे क्या हुआ इससे युद्ध की घोशना कर दी गई कि भाई चलो आव युद्ध लड़ते हैं प्रसा और आउस्ट्रिया के खिलाफ और यहाँ पर इस युद्ध में हजारों की संख्या में वॉलिंटियर सामने आए यानि कि जो लोग राजाओ के खिलाफ थे राजतंत्र के खिलाफ थे या फिर जो सामंतवाद था या फिर जो फ्यूडल सिस्टम था उसके खिलाफ जो भी लोग थे लोगों के मन में जिनकी भी भावनाए थी वो सभी लोग आगए वॉलिंटर करके सेना में सामिल हो गए और इस युद्ध में जाकर कि भाई हम लोग क्या करेंगे आर्मी में शामिल होंगे फ्रांस की आर्मी में और अपने दुश्मन यानि कि जो पडोसी देश से उससे जगड़ा करेंगे और वहां के राजा को भी हम लोग बेदखल कर देंगे अब यहां पर यही चीज है यह भावना लोगों में बहुत ज जा रहे हैं ना कोई उस्ट्रिया से लड़ने नहीं जा रहा था सब लोग यहां पर इस भावना के साथ युध लड़ने जा रहे थे कि देखो यह जो युध हो रहा है यह आम जनता लड़ रही है राजाओं के खिलाफ लड़ रही है इसलिए यहां पर यह जो सेना थी यह अब यहाँ पर एक गीत है जिसको की वहाँ पर ये जो सेना में सामिल होने वाले वॉलिंटेर थे ये गा रहे थे उसका नाम है मरसीले ये मरसीले काफी पॉपुलर सौंग है और आज के समय में फ्रांस का ये राष्टगान है तो ठीक है और यहाँ पर रोजे दी आयल द्वा गया था और ये एक प्रकार से काफी पॉपुलर हुआ मतलब कि जो यहाँ पर ये लोग जा रहे थे युद्ध करने ना इनके मन में भावना थे कि हम लोग बहुत अच्छा काम करने जा रहे हैं हम लोग राजाओं को खतम करने जा रहे हैं राजाओं को हटाने जा रहे हैं इसलिए सभी लोग अपने घर बार छोड़कर सिना में आकर सामिल हो गए थे ठीक है अब यहाँ पर देखिए युद्ध जब भी होता है जब भी वार होता है तो उसकी वज़से हमेशा नुकसान ही होता है लोग मरते हैं परिवारों को तकलीफ होती हैं सभी चीज़े होती है और यहाँ पर फ्रांस में भले ही लोग revolution के नाम पर जा रहे थे सिना में सामिल हो रहे थे लेकिन उनके परिवारों को भी तकलीफे हुई उनको भी तकलीफे हुई और पूरे फ्रांस में काफी सारे losses हुए economic difficulty देखनी पड़ी और यहाँ पर जो युद्ध था उसमें सारे मर्द चलेगा युद्ध करने और वही जो परिवार था परिवार संभालने की जिम्मेदारी आ गई महिलाओं के उपर कि महिलाओं को जाकर काम करना है पैसे कमाने है और जाकर अपना परिवार चलाना है ये एक प्रकार से महिलाओं के उपर जिम्मेदारी आ गई लेकिन इ युद्ध आगे तक चलेगा और एक अदम अंत तक लेके जाएंगे। ऐसा यहाँ पर जो फ्रांस की जनता थी उसमें से बहुत सारे लोगों को ऐसा ही मानना था। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लोगों के मन में एक और भावना थी, कि देखिए जो 1791 में जो Constitution आया था, उस Constitution में जो अधिकार मिले थे, पॉलिटिकल राइट मिले थे, वो सिर्फ अमीर लोगों को मिले थे। गरीब लोगों को तो वोटिंग राइट नहीं मिला था, और भी बहुत प्रकार के छूट नहीं मिले थे, तो यहाँ पर यह लोग इस बात की वज़ा से भी इस आंदोलन को, इस युद्ध को, इस प्रकार की revolution को जारी रखना चाहते थे, ठीक है? अब इसके साथ फ्रांस में, क्योंकि फ्रांस में यहाँ पर democracy आ गय थी फ्रांस मे इस बज़े से यहाँ पर censorship हटा दिया गया था. Censorship क्या होता है भई? Censorship एक प्रकार से होता है, कि आप अपनी मर्जी से, अपने हिसाब से कुछ भी नहीं बोल सकते हैं, अगर आप कोई newspaper लिख रहे हैं, कोई किताब लिख रहे हैं, तो पहले आपको जाकर राजा की permission लेन होगा, कि आप राजा के खिलाफ नहीं बोलेंगे, अगर राजा को कोई बात पसंद नहीं है, तो वो आपके किताब में नहीं होगी, इस प्रकार की चीज़े होती हैं. तो जब डेमोक्रेसी आई यहाँ पर फ्रांस में, तो यहाँ पर censorship भी हटा दिया गया, लोग अपनी म मुद्दो को, सरकार के topics को discuss किया करते थे, और एक प्रकार से decide करते थे कि आगे हमको क्या करना है, मतलब कि कोई आदमी है, उसको लग रहा है कि भाई, देखो, सरकार सही नहीं कर रही है, तो हम क्या करेंगे, जाकर विरोध करेंगे, वो पार्टी ठीक नहीं करेंगे, दू की एक प्रकार से काम कर रही है, उसी प्रकार से फ्रांस में कई सारे political club थे, उनमे से एक आपका club था जो का पॉलिटीकल क्लब था, जो की एक प्रकार से जो śदा के गरीब लोग थे, गरीब कहने का मतलब बहुत गरीब नहीं, मतलब चोटे मोटे जो व्यापारी होते हैं, मोटे करमचारी होतेitive उनका एक प्रकार से क्लब था और ये बहुत जज़्यादा popular था और ये बहुत ज़्यादा popular था क्यों कि भाई ज्यादा तर लोगों कि शंक्या तो घरीब की थी यानि छोटे kisaan छोटे मजदूर, छोटे दुकान वाले, छोटे करमचारी, इनी की संख्या बहुँ जदा थी, इसलिए जैकोविन क्लब जदा पॉपुलर भी हो गया, अब यहाँ पर यही चीज कहता है, कि भाई देखो, which got its name from the former convent of Saint Jacob in Paris, Saint Jacob थे, उनके नाम पर यह जैकोविन क्लब नाम रखा गया था, और इसके अलावा महिलाएं जो थी, उन्होंने भी अपने कई सारे political क्लब बनाये थे, ताकि वो अपनी बातों को, अपने विचारों को सामने रख सके, और अपने डिमांड वो एक प्रकार से ठीक है, अब यहाँ पर आगे कहता है, कि the members of the Jacobin Club belong mainly to the less prosperous section of society, जो बात मैंने कही, कि भाई, जो Jacobin Club के जो member थे, वो society के less prosperous section से आते थे, यानि कि वैसा तबका, जो कि बहुत, मतलब बहुत अमीर नहीं है, बहुत एकदम normal है, simple एकदम निचला तबका से लोग आते थे, इस प्रकार के जो छोटे मोटे काम करके अपनी रोजी रोटी चलाने वाले लोग थे, ऐसे लोगों का यह समूह था, Jacobin Club, their leader was Max Million Robespear, यानि कि जो Jacobin Club था, उसके leader का नाम क्या था, Max Million Robespear, यह important question है, यह ध्यान रखिएगा कि Jacobin Club के leader का नाम क्या था, ठीक है, आगे कहता है कि यहाँ पर क्या हुआ, जो Jacobin Club के members थे, उन्होंने तै कि हम लोग क्या करेंगे, इस प्रकार के trousers को पहनेंगे, यह यहाँ पर देख सकते हैं, यह आपको Jacobin Club के members का dress है, यह लड़कों के लिए, यह लड़कियों के लिए इस प्रकार के dress है, अब यहाँ पर यह लोग ऐसा dress पहनते क्यों थे, यह लोग एक प्रकार से इसलिए पहनते थे, ताकि यह अपने आपको, देश के जो fast naval society के हिस्से हैं, यानि जो अमीर लोग हैं, उनसे अलग दिखा सकें, अलग दिखाने के साथ, यहाँ पर एक और चीज था, कि अपना जो power है, वो भी दिखा सकें कि भाई देखो हमारे पास जादा संख्या है, जादा power है, इतने हमारे supporter हैं, यह भी बात है, तो भाई बात है कि ऐसा dress पहन कर, यह लोग अलग कैसे दिखेंगे, अलग इसलिए दिखेंगे, क्योंकि जो अमीर लोगों का dress होता था, वो दूसरे प्रकार का होता था, जिसको कि नी ब्रिचेस कहा जाता था, ठीक है, अब यहाँ पर आगे बढ़ें, तो आगे यहाँ पर, आगे यहाँ पर कहता है, यहाँ पर यही चीज़ कहता है, कि this was a way of proclaiming the end of the power wielded by the wearers of नी ब्रिचेस, यह लोग यह भी दिखा रहे थे, कि देखो जो नी ब्रिचेस पहनने वाल यहाँ पर यह जो आपके Jacobin Club के members थे, इनको सौ कुलोट कहा जाता था, सौ कुलोट इनका एक प्रकार से जैसे होता है, जैसे अलग लग party के अलग लग members को नाम कुछ दिया जाता है, वैसे यहाँ पर इनको सौ कुलोट कहा जाता था, ठीक है, लिटरली मेनिंग दोस विदाउट नी ब्रिचेस, सैंस कुलोट में वोर इन एडिशन तर रेट कैप दाट सिंगलाइज लिबर्टी, अवेवन हावेवर वेर नॉट अलावड तू तू सो, यहाँ पर जो सौ कुलोट के जो मेंबर्स थे, मेल मेंबर्स, इनको लाल टोपी पहनने का एक प्रकार से प्रचलन था, लाल टोपी पहनते थे, लेकिन महिलाओं को लाल टोपी पहनने की छूट नहीं थी, अब लाल टोपी क्या दिनोड करता है भाई, आजादी दिनोड करता है, क्योंकि यहाँ पर जो आपके गुलाम होते थे, वो गुलाम जब फ्री हो जो जैकोविन कलब के मेंबर्स थे, इन्होंने प्लान किया कि हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक प्रकार से विद्रोख करेंगे, विरोध करेंगे, ताकि एक प्रकार से जो हमारे देश में जो आम लोग हैं, उनको जो तकलीफे हो रही हैं, उसको एक प्रकार से क्या करेंग वो जगह था जहाँ पर राजा बैठा हुआ था राजा इसी पैलेस में रह रहा था यहाँ पर हमला कर दिया जैकुमिन कलब के मिंबर्स ने इन्हों ने राजा के गार्ड्स की हत्या कर दी और राजा को कई घंटों तक के लिए बंदी बना लिया यहाँ पर ऐसा कंड हो गया अब ऐसा हुआ तो उसके बाद National Assembly बुलाई गई National Assembly में ये वोट हुआ और ये तै किया गया कि जो रोयाल फैमली है राजा का परिवार है उसको क्या किया जाए जेल में डाल दिया जाए जेल में डालने का यहाँ पर डिसिजन लिया गया इसके बाद elections करवाए गये और इस बार जो election हुए न इस election में यहाँ पर 21 साल की उमर से ज़्यादा वाले सभी मर्दों को वोट देने का अधिकार दे दिया गया मतलब जितने भी मर्द हैं वो क्या करेंगे वोट देंगे यह तैय कर दिया गया और इसके साथ ही यहाँ पर कोई भी wealth का या फिर किसी भी प्रकार से कुछ भी चीज़ का बंदिश नहीं था मतलब पहले था ना कि वह वोट देगा वो चीज़ नहीं था वो चीज़ खतम कर दिया गया अब सभी लोग वोट देंगे 21 साल से उपर जितने भी मर्द हैं वो वोट देंगे लेकिन महिलाएं वोट नहीं देंगी महिलाओं को वोट देने का अधिकार नहीं दिया गया था अब इसके बाद यह जो election हुआ election के बाद जो assembly बनी उसको national assembly नहीं कहा गया बलके यहाँ पर convention कहा गया तो आपसे अगर convention क्या होता है पूछा जाए तो आप यहाँ से लिख सकते हैं ठीक है यह भी बहुत important question है कि France Republic कब बना था तो Republic 21st September 1792 को बना था clear है clear है na ठीक है तो यहाँ पर आगे कता है कि as you know a Republic is a form of government where the people elect the government including the head of the state यहाँ पर क्या होता है Republic एक ऐसा सरकार होता है जहाँ पर जनता जो है वो head of state को चुनती है ठीक है there is no heredity monarchy वहाँ पर राजतंत्र नहीं होता है मतलब बाप के बाद बेटा head of state नहीं बनता है ठीक है you can try and find out some other countries that are republics and investigate when and how they become so ठीक है आगे कहता है कि Louis 16 was sentenced to death by a court on the charge of treason जो Louis 16 था उसको मौत की सजा सुनाई गई और देश द्रोह यानि treason के आरोप में मौत की सजा सुनाई गई थी क्यों भाई क्योंकि इसने भाई दूसरे देशों की सेनाओ के साथ बाचीत की थी ये सारे reason की वज़े से तो ये भी आप यहाँ पर question ध्यान रखिएगा चीक है आगे कहता है कि on 21st January 1793 he was executed publicly at the place Dilla Concord the Queen Mary Antonia met with the same fit shortly after आगे चलकर जनता के सामने भीड के सामने ही इसकी गला काट कर एक प्रकार से क्या कर दिया गया इसको मौत के घाट उतार दिया गया आगे चलकर इसकी जो रानी थी उसके साथ भी यही किया गया अब यहाँ पर हमारे सामने अगला topic आता है topic number 3.1 है जिसका नाम है the rain of terror यानि की एक प्रकार से डर का समय एकदम हीलने वाला डर होता है न वैसा terror का माहौल यह एक काल था France की history में revolution के बाद जिस समय में France के सभी लोग डरे हुए थे क्यों डरे हुए थे भाई आए समस्ते हैं क्यों डरे थे तो कहता है कि the period from 1793 and 1794 is referred to as rain of terror 1793 से 1794 के period को rain of terror कहा जाता है क्यों भाई क्योंकि यहाँ पर उपर देखिए यहाँ पर उपर अगर आप देखें तो यहाँ पर हमने देखा कि 1792 में क्या हुआ election हुआ 1792 में जब election हुआ तो यहाँ पर आगे चलकर बन गई किसकी सरकार सरकार बन गई Jacobin Club की यानि Jacobin Club के जो members थे न उनकी सरकार बन गई अब यह जो सरकार बनी इसके लीडर कौन थे? Max Willian Robespierre लीडर थे अब Robespierre आगे सरकार में Robespierre एकदम कटर एकदम डेमोक्रेट था कोई कुछ बोलेगा सीधे मुड़ी कटवा देंगे ऐसा वाला डेमोक्रेट था ठीक है? तो इसने क्या किया? सेवर कंट्रोल एंड पनिस्मेंट की पॉलिशी अपनाई बोला कि विगदम कोई कुछ नहीं बोलेगा और कोई विरोध प्रदर्शन कुछ भी नहीं करेगा जो भी करेगा सीधे उसको मौत की सजा दी जाएगी ऐसा यहाँ पर इसने फॉलो किया अब यहाँ पर Robespierre जो था उसको जिस पर भी डाउट होता था मतलब कि जिसको भी वो सोचता था कि यह जो है ना यह डेमोक्रेसी का दुस्मन है इसको तुरंद मुडी काटो इसका तुरंद गरदन काटो ऐसा यह करता था यानि यह पर यहीं कहता है कि all those whom he saw as being enemies of the republic ex-nobles, clergy, members of other political parties even members of his own party who did not agree with his methods were arrested, imprisoned and then pried by a revolutionary tribunal if the court found them guilty, they were guillotined समझगा क्या हुआ? यहाँ पर जब Maxillian Robespierre पावर में आ गया तो उसने सभी का मुडी कटवाना शुरू कर दिया जो लोगों के उपर उसको doubt होता था जैसे पुराने समय में जो लोग nobles थे उनको एक प्रकार से उनके उपर case चलाया case चला कि उनको एक प्रकार से jail में डाला jail में डालने के बाद तै कि आगया कि भाई सजा देना है या नहीं देना है सजा देना है, तो सिधे जा कि कहां चढ़ाओ, गिलोटीन पर चढ़ाओ, और मुडी काट दो, सर काट दो, ठीक है, इस प्रकार से चलती थी, और यहां तक कि सिर्फ पुराने नोबल्स और कलरगी की बात नहीं हो रही है, जो जैसे जैकोबिन क्लब था, पॉलिटिकल थे, तो दूसरे पॉलिटिकल पार्टी के जो मेंबर्स थे न, उनके साथ भी यही होता था, जेल में डालो, सजा दो, सजा देना है, जाकर मुडी काट दो, अगर उसके उपर डाउट है, अगर उसको गलती पाया जाता है, तो, ठीक है, इसी प्रकार से उसकी पार्टी के जो लोग थे, जैकोबिन क्लब के जो लोग थे, जो कि उसकी बात को नहीं मानते थे, क्या फिर उसकी बात का विरोध करते थे, उनके साथ भी यही होता था, बहुत बूरी तरीके से ट्रीट किया जाता था, जो भी लोग उसको पसंद नहीं आते थे, ठीक है, अब भाई, इस डिवाइस में क्या होता है कि ये दो पोल्स है अब यहां पर यह दो पोल्स है न इसके बीच में यहां पर एक बड़ासा जूड़ी हुई है, ब्लेड नीचे आएगा और यहां पर आकर सीधे सर काट देगा, सर काट करके अलग कर देगा, यह एक प्रकार का डिवाइस था जिसको की मौत की सजा देने के लिए यूज किया जाता था, अब यहां पर यह जो डिवाइस है, इसको खो जा गया था, डॉ इसने अपने देश में यहां पर जो भी समस्या आए थी, उसको solve करने का प्रयास किया, क्या समस्या आए थी भाई, सबसे पहला तो महंगाई बहुत बड़ी समस्या थी, मेन मुद्दा तो महंगाई ही था, महंगाई की वज़े से ही राजा की गद्दी गई, महंगाई की व wages होंगे और prices होंगे उसका एक maximum ceiling होगा मतलब कोई भी समान है वो maximum कितने कीमत पर बीचा जा सकता है ये एक प्रकार से सरकार तैय करेगी उसके साथ ही maximum कितना वेतन दिया जा सकता है वो भी सरकार तैय करेगी मतलब किसी भी वैक्ति को एक करोर रुपया वेतन नहीं मिलेगा 100 रुपया 200 रुपया 500 रुपया maximum या फिर कोई रोटी है तो रोटी कोई 500 में नहीं बेच सकता है 10 रुपया में 20 रुपया में 30 रुपया में इस प्रकार से बेच सकता है मतलब कि हर चीज का कीमत प्ताय किया गया सरकार के द्वारा इसके साथ ही जो meat और bread था उसको रौशन कर दी गई मतलब कि हर आदमी को एक limited amount में meat और राशन मिलेगा मतलब हर आदमी को एक kilo मिलेगा तो हर आदमी को एक kilo मिलेगा कोई भी आदमी दो kilo नहीं ले सकता है इस प्रकार के ववस्था की गई इसके साथ ही जो किसान थे इनको मजबूर किया गया कि भाई तुम लोग ज महंगा दाम पर नहीं बेद सकते हो सरकार ने कहा कि 10 रुपया पर kilo चावल बिकेगा मतलब किसान आकर 10 रुपया पर kilo ही चावल बेचेगा उससे महंगा वो नहीं बेच सकता है समझ गया तो इस प्रकार से यह बड़ल को यूज़ करना पैन आदमी तो एक आटा होता है और एक मैदा होता है तो मैदा थोड़ा महंगा आता है क्योंकि वो एक प्रकार से हम कह सकते हैं अच्छी quality का होता है महंगा होता है मतलब लगजरी चीज होता है या फिर premium चीज होता है तो उसी प्रकार से वहाँ पर expensive white floor ban कर दिया गया मैदा को ban कर दिया सबको बोला गया कि पूरे गिहूंका आटा खाईए मैदा वदा मत खाईए simple आटा खाईए और इसके साथ ही यहाँ पर सभी लोगों के लिए एक प्रकार से equality bread लाया गया कि सभी लोग एक ही प्रकार का bread खाएंगे कोई भी महंगा या फिर सस्ता bread का concept नहीं चलेगा सब लो equality लागू करने की कोशिश की गई कैसे भाई तो यहाँ पर जो France है वहाँ पर किसी भी वेक्ति को जैसे हम लोग स्रीमान कहते हैं या स्रीमती कहते हैं इस प्रकार से कई सारे सब्द यूज होते हैं तो यहाँ पर France में यूज होते थे मौनसूर यानि सर मदाम यानि कि मैडम यह यूज होता था लेकिन यहाँ पर यह तै किया गया कि जो France के लोग हैं वो मदाम और यहाँ पर मौनसूर नहीं कहेंगे बलकि क्या कहेंगे कहेंगे वो सितोईन और सितोईन यानि कि नागरिक शब्द का इस्तमाल किया जाएगा आप किसी को भी डिनोट करेंगे जैसे म कर दिया गया और साथ में उनके बिल्डिंग को बैरिक बना दिया गया या फिर ओफिसेज बना दिये गया इतने कडाई से सारी चीज़े लागू की जा रही थी कहीं भी कोई धिलासिली नहीं पूरी तरीके से एक दम कंट्रोल था पूरी तरीके से अपने हिसाब से साशन चल रहा था. Robispear pursued his policy so relentlessly that even his supporters began to demand moderation. Robispear ने अपने शाषन को अपने नाक नियम कानूनों को अपने सरकार को इतनी कडाई से चलाया कि यहाँ पर जो इसको support करने वाले लोग थे ना वो भी एक पraकार से बोले भाईं माफ करो एतना भी हमको नियम कानून नहीं चाहिए थ प्रकार से यहां पर लोगों की सिती हो गई थी, अंत में इसी के उपर केस चलाया गया, जुलाई 1794 में इसी के उपर केस चला करके इसको अरेश्ट किया गया और उसके अगले ही दिन इसको गिलेटीन पर चढ़ा कर इसका सर काट करके धर से अलग कर दिया गया मतलब जो चीज़ यह दूसरों के साथ कर रहा था, वो इसी के साथ हो गया अब यहां पर अगर आप लोग देखें, तो यह जो सोर्स दिया गया है इसमें आपको दिखाया गया है रोवेस्पियर का विचार और एक दूसरे वक्ती का विचार आप इसको चाहें तो पढ़ सकते हैं, अब यहां पर आगे देखें, तो आगे बढ़ते हैं तो यहां पर आगे हमारे सामने हैं टॉपिक 3.2, अडिरेक्टरी रूल्स फ्रांस, यानि कि अब यहां पर रोवेस्पियर की मौत हो चुकी है इसके बाद क्या हो रहा है, इसको जरा सा समझते हैं, तो यहां पर कहता है कि जब जैकोबिन कलब की सरकार चली गई, जैकोबिन सरकार चली गई रोवेस्पियर की मरने के बाद, तो यहां पर नया कॉंस्ट्यूशन बनाया गया, पुराने कॉंस्ट्यूशन को खतम किया ग सिर्फ अमीर लोग यानि कि टैक्स देने वाले लोग वोट देंगे ऐसा यहां पर नियम कानून तै किया गया और इसके साथ ही यहां पर जो नया Constitution बना यहां पर दो Elected Legislative Council बनाए गए मतलब कि क्या होगा पहले National Assembly एक होती थी ना नहीं अब दो Legislative Council बनेंगे दो Legislative Council होंगे और यह दोनों Legislative Council मिलकर एक Directory नियुक्त करेंगे मतलब देश में एक होगा Directory मतलब कि यहां पर देश में जो प्रधान मंत्री होता है ना प्रधान मंत्री नहीं होगा यहां पर डारेक्टरी बैठेगा जो कि final decision लेगा और यह जो Directory होगा यह इसमें पाँच लोग मेंबर होंगे पाँच लोग मिलकर कोई फैसला लेंगे एक प्रधान मंत्री या फिर राष्टपती नहीं होगा ऐसा नहीं होगा ठीक है अब यहां पर यह क्यों किया गया यह किया इसलिए गया क्योंकि Robespierre ने एक प्रकार से अपने Supreme Post का अपने टॉप पोश्ट का बहुत गलत इस्नमाल किया था उस चीज को होने से रोकने के लिए डारेक्टरी का concept लाया गया, डारेक्टरी के लिए दो legislative assembly थे, दोनों मिलकर क्या चुनते थे, डारेक्टरी चुनते थे, ठीक है, और डारेक्टरी यहाँ पर final decision सरकार चलाती थे, ठीक है, अब यहाँ पर जो यह system था ना, यह system उतना successful नहीं था, क्यों successful नहीं था भाई, यहा तुमको यहाँ से बर्खास्त कर देंगे, तुमको नौकरी से निकाल देंगे, जादे काविल मत बनो, ऐसा इस प्रकार से इन लोग के बीज में जगडा चलता था, इसलिए यहाँ पर यह system बहुत problem होता था, तो इस प्रकार के जब instability आ गई फ्रांस में, यानि सरकार में ही लोग आपस में लड़ रहे हैं, उस समय में एक व्यक्ति आता है, जो कि बहुत ही शातिर होता है, बहुत तेज दिमाग का, बहुत ही ताकतवर होता है, बहुत ही उसका fan following होता है, बहुत popular होता है, उसका नाम होता है Napoleon Bonaparte, वो बहुत ही अच्छा military leader था, उसको politics भी बहुत अच्छे तरीके से आता था, तो उसको सभी चीज़े समझ में आती थी, उसने आया और उसने एक प्रकार से directory को खतम किया, सब चीजों को खतम किया, पूरे France का power अपने हाथ में ले लिया, और अपने आपको supreme leader तै कर दिया, France का, आगे चलकर 1804 में, 1804 में एक प्रकार से रा पचाज साट साल नहीं थी, बलकि 24-25 साल की उमर थी, बहुत कम उमर में वो एक प्रकार से पूरे France पर कंट्रोल करने में सक्सेस्फुल हुआ था, ठीक है। French Revolution के सभी घटनाए हम पढ़ चुके हैं, अंत कहां हुआ भाई, नेपोलियन आया, नेपोलियन राजगंदी पर बैठा, French Revolution end, लेकिन आपने सारे प्रोसेस में एक चीज़ देखा, कि बार-बार जो यहाँ पर freedom का, या फिर equality before law है, fraternity है, इस प्रकार के विचार बार-बार यानि कि जो French Revolution हुआ, उसमें भले ही उतार चड़ाव आये, आगे चलकर वहाँ पर एक प्रकार से राजतंत्र आ गया नेपोलियन के नाम पर, लेकिन ये काफी एक प्रकार से inspiring था, लोग French Revolution से आज भी inspire होते हैं, और आगे चलकर France में कई सारे revolution भी हुए, उसके बाद भी, और उसके बाद आगे चलकर Europe के दूसरे देशे में भी इन सारी घटनाओं से लोग inspire होकर revolution किये, अब यहाँ पर नेपोलियन के आने के बाद क्या हुआ, यह आप अगले क्लास में जब जाएंगे न, तो 10th क्लास के 1st chapter में पढ़ेंगे history में, the rise of nationalism in Europe में, तो वहाँ पर नेपोलियन के बाद क्या हुआ, आगे कैसे कैसे revolution हुआ, क्या क्या events हुए, अभी हमें उसमें नहीं जाना है, अभी हमें French Revolution के दौरान जुखटना है थी, सिर्फ वही पढ़नी थी, अब इसके बाद हमारे सामने ही topic अगला, topic number 4 क्या है, did women have a revolution, यानि कि जो French Revolution हम पढ़ रह तो यहाँ पर कहता है कि from the very beginning, women were active participants in the events which brought about so many important changes in the French society, यहाँ पर French Revolution से लेकर जितनी भी events हुए और उसके पहले भी जितनी events हुए थे, जिसकी वज़़ से यह सारे France में revolution या फिर यह सारे बहुत सारे बदलाव आए, उसमें महिलाएं सुरू से active participant थी, मतलब बढ़ चड़ कर हिस्सा लेती थी, और शुरुवात में हमने देखा था कि 14th July की जो घटना हुई थी, उसमें भी महिलाएं भी बहुत बढ़ चड़ कर हिस्सा ले रही थी, यहाँ पर जो महिलाएं थी, जो कि इस प्रकार के आंदोलन में शामिल थी, उनको ये विश्वास था कि देखो हम लोग बहुत अच्छे से आंदोलन में शामिल है ना, तो जो revolutionary सरकार बनी है, यानि कि revolution के बाद जो democratic सरकार बनी है, वो हमारी बहतरी के लिए भी बहुत चीज़े करेगी, ठीक है, most women of the third state, third state की महिलाओं की बात यहाँ पर हो रही है, क्योंकि जो revolution था, वो third state के लोगों ने किया था, had to work for a living, यानि जो third state की महिलाओं थी, वो ऐसा नहीं था कि घर में बैठ कर चुला चला जलाती थी, खाना पकाती थी, ऐसी बात नहीं थी, महिलाओं बाहर निकल कर काम भी करती थी, उनको पैसा कमाना पड़ता था अपनी परिवार को चलानी के लिए, यहाँ पर जो यह महिलाओं होती थी, यह तरह तरह की जॉब करती थी, यानि घर में जैसे काम करने का, यानि घर में हाउस हेल्प करने का, या फिर सबजियां बेचना, फूल बेचना, फ्लावर्स बेचना, कपड़े साफ करना, इस प्रकार के काम यह लोग करते थे, अब यहाँ पर आगे कहता है कि most women did not have access to education और job training यानि जो महिलाएं थी France में उनको कोई education नहीं मिलता था कोई भी job training नहीं मिलता था सिर्फ जो novels होते थे या फिर अमीर परिवार होते थे third state के वो एक प्रकार से वो लड़कियां वो महिलाएं सिर्फ convent में पढ़ने पाती थी लेकिन convent में पढ़ने के बाद उनको नौकरी करने की इजादत नहीं थी उसके बाद उनकी जो families होते थे वो arranged marriage उनकी करवा देते थे अपनी मर्जी से कहीं भी शादी करवा देते थे पानी लाना, bread के लिए line लगाना, बच्चों का ख्याल रखना ये सब चीजे करने के बाद वो जाती थी नौकरी करने तो एक प्रकार से समझे कि जो third state के महिलाएं हैं उनकी क्या इस्थिती थी, वो किस तरीके से अपना जीवन जीते थे और साथ में इन सभी चीजों को करने के बाद नौकरी करने के बाद, परिवार का ख्याल रखने के बाद सब चीज करने के बाद, ये लोग जाकर आंदोलन में, revolution में भी participate कर रहे थे ठीक है? यहाँ पर आगे कहता है कि their wages were lower than those of men और ये जहाँ भी जाती थी काम करने, जहाँ भी काम करती थी इनको जो वेतन मिलता था, वो मर्दों से कम मिलता था यानि कि एक लड़के को अगर 100 रुपे मिलेगा तो हो सकता है कोई लड़की वहाँ काम करी तो उसको 50 रुपे, 60 रुपे, 30 रुपे मिले आगी कहता है कि in order to discuss and voice their interest, women started their own political clubs and newspaper अपनी बातों को सामने रखने के लिए, अपने interest का discussion करने के लिए कि भाईया महिलाओ की सिती कैसे सुधरेगी इस चीज के लिए महिलाओ ने अपने political club बनाने शुरू किये, अपने newspaper निकालना शुरू किया और उसमें से करीब 60 women's club जो थे, वो फ्रांस के अलग-लग शहरों में, अलग-लग गाओं में सामने आ गए उसमें से जो सबसे popular club था, वो था Society of Revolutionary Republican Women ये important question है, ये पूछता है कि women का सबसे popular political club कौन सा था? तो answer होगा The Society of Revolutionary and Republican Women, ये सबसे popular था आगे कहता है कि one of their, one of their main demands was that women enjoy the same political rights as the main यहाँ पर ये जो महिलाएं थी, जो political club बना कर बैठी हुई थी या फिर सभी महिलाओं की एक जो सबसे बड़ी demand थी, वो थी कि जैसे मर्दों को अधिकार मिले हैं voting अधिकार, political अधिकार, चुनाव लड़ने का अधिकार, national assembly में पहुचने का अधिकार, vote देने का अधिकार, वैसे अधिकार महिलाओं को भी दिये जाएं ये उनका सबसे बड़ा demand था, अब यहाँ पर जब 1791 का constitution बना, तो इस constitution में महिलाओं को तो passive citizen बना दिया गया, vote का अधिकार नहीं दिया गया, तो महिलाओं इससे काफी नाराज हुई, उन्होंने right to vote मांगा कि हमको भी vote देने का अधिकार दिया जाए, assembly में चुनाव में जाने का अधिकार दिया जाए, political office में सरकारी पद पर बैठने का अधिकार दिया जाए, तब इनको लगता था कि ऐसा कुछ होगा, तब एक प्रकार से क्या होगा, वो सरकार इनके बारे में सोचे की, मतलब यह लोग अपना political representation चाहते थे, कि भाई देखो हम लोग आंदोलन कर रहे हैं, सारा काम भी कर रहे हैं, सब चीज़ कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों को political representation नहीं मिल रहा है, सिर्फ यहाँ पर मर्द लोग बैठे हुए हैं, लड़के लोग बैठे हुए हैं, ठीक है, आगी कहता है कि in the early years, the revolutionary government did introduce laws to help, that help improve the lives of women, अब यहाँ से important question बनता है, एक important question बनता है, कि यहाँ पर what measures did the revolutionary government take to improve the life of women, यानि महिलाओं के इस्तिति सुधारने के लिए, revolutionary governments ने क्या decision लिए, क्या एक प्रकार से उनके लिए काम किया, तो यहाँ पर क्या-क्या events हुए थे, क्या-क्या चीज, decision लिए गय थे, वो देखते हैं, तो यहाँ पर क्या किया गया, schooling, education, compulsory कर दिया गया था, ठीक है, आगे, their fathers could not, could no longer force them into marriage against their own will, मतलब की महिलाओं की जबरजस्ति, arranged marriage करके शादी नहीं करवाई जा सकती थी, महिला अपनी मर्जी से शादी करेगी, ऐसा decision लिया गया, आगे, marriage was made into a contract, entered into freely and registered under civil law, यहाँ पर जो सादी था, उसको एक contract का दर्जा दिया गया, और सभी सादियों को सरकार के पास register कराने का प्रधान प्रावधान दिया गया, और साथ में, यहाँ पर France में divorce was made legal and could be applied for by both women and men, यानि कि यहाँ पर जो divorce है, उसको legal बना दिया गया, और कोई भी मर्द या फिर औरत, कोई भी शादी शुदा, लड़ artist और run small businesses, यानि कि महिलाओं को यह भी आजादी दी गई, कि वो job के लिए training ले सकती है, artist बन सकती है, businesses चला सकती है, सभी चीजे कर सकती है, यह सारी चीजे उनको छूट दी गई, सिर्फ एक छूट नहीं मिला, कौन सा political right, मतलब कि महिलाओं को voting का अधिकार नहीं दिया गया सरकारी पद पर बैठने का अधिकार नहीं दिया गया, चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं दिया गया, बालकि जीवन में और जो चीजे होती हैं, उनमें उनका सुधार किया गया, आगे कहता है कि women's struggle for equal political rights, however continued, आगे कि कई सो सालों तक, यानि कि अंत में जाकर फ्रांस मे अगर हम लोग बात करें, तो 1946 में voting का अधिकार मिला था, सोची ये 1789 में French Revolution हुआ है, और 1946 में जाकर महिलाओं को voting का अधिकार मिला है फ्रांस में, इतने सालों बाद, और उसके एक साल बाद 1947 में हमारा देश आजाद हुआ, और हमारे देश के आजाद होने के साथ ही, जैस आगे कहता है कि जितने भी महिलाओं की बात करने वाली जो नेताओं थी, उनको अरेश्ट किया गया, और आगे बहुत सारी महिलाओं नेताओं को मौत की सजा भी ती गई, ठीक है, आगे देते हैं, तो आगे कहता है कि women's movements for voting rights and equal wages continued through the next 200 years in many countries of the world. The fight for the vote was carried out through the international suffrage movement during the late 19th and early 20th century. The example of political activities of French women during the revolutionary years was kept alive as an inspiring memory. It was finally in 1946 that women in France won the right to vote. यानि कि देखिए, जो France की स्थिती है, कि महिलाओं को vote का अधिकार नहीं मिला, वैसी स्थिती यूरोप के दूसरे देसों में भी थी, और दुनिया के कई सारे देसों में थी. हर जगह पर इसी प्रकार से आंदोलन चले, ताकि महिलाओं को voting का अधिकार मिल सके, और आगे अगर हम लोग बात करें, तो यहाँ पर ये जो फ्रेंस रिवोलुशन में महिलाओं का योगदान था, उसी से इंस्पिरेशन लेकर पूरी दुनिया के महिलाओं आंदोलन में शामिल होती थी, और अंत में जाकर 1946 में महिलाओं को vote का अधिकार दे दिया गया था, अब यहाँ पर एक revolutionary woman के life को दिखाया गया है, उसको आप अब देख सकते हैं, अपने किताब में लाइम बलाइन पढ़ सकते हैं, तो मैं आगे बढ़ता हूँ, तो आगे यहाँ पर देखें, तो आगे यहाँ पर और कुछ नहीं है, आगे यहाँ पर अगला topic है, अगला topic कहता है, the abolition of slavery, यानि जो slavery है, उसका abolition कैसे हुआ, क्या-क्य events हुए France में, यह सारी चीज़े France से related हम जरा सा पढ़ते हैं, अब यहाँ पर कहता है कि one of the most revolutionary social reforms of the Jacobin regime was the abolition of slavery in the French colonies, अब देखें यहाँ पर, जो France है, France अपने देश में liberty के principles लागू कर रहा है, equality लागू कर रहा है, fraternity लागू कर रहा है, तो जब यहाँ पर Jacobin की सरकार आई, Jacobin government आया, Robespierre सरकार में आया, तो उसने क्या किया, जितनी भी French colonies थी, वहाँ पर से slavery को खतम कर दिया, अब यहाँ पर French colonies कहां से आते हैं भाई, देखो, जिस प्रकार से England, यानि कि Britain ने भारत के उपर कबजा करकर रखा हुआ था, उसी प्रकार से जो France था, उसने अफरीका क कई सारे दिस्सों को गुलाम बना कर रखा था, तो अफरीका में जो लोग थे, उनको पकड़ कर, France के लोग क्या करते थे, बेचते थे, गुलाम के रूप में, पकड़ कर वहाँ से दूसरे दिस्स मे ले जाकर गुलाम बना कर बेच देते थे, पैसे से बेच देते थे, तो जहां पर शाषन करेंगे, फ्रांस की सरकार का जहां भी शाषन होगा, वहां पर गुलामी नहीं चलेगा, गुलामी को बैन कर दिया गया, ठीक है, यहां पर आगे कहता है कि the colonies in the Caribbean, Martinique, Gondalop and San Domingo, were important suppliers of communities such as tobacco, indigo, sugar and coffee, but the reluctance of Europeans to go and work in distant and unfamiliar lands meant a shortage of labor on the plantation. अब यहां पर एक इलाका है, जिसको की Caribbean इलाका कहा गया है, तो जरा सा Caribbean इलाका कहा है, यह हम लोग देख लेते हैं, तो यहाँ पर अगर आप मैप में देखें, तो यहाँ पर आपको इंडिया दिख रहा है, यह है इंडिया, अब यहाँ पर है फ्रांस, यह है यूरोप, फ्रांस है, और यहाँ पर अगर आप लोग देखें, तो यह है यूनाइटेड इस्टेट, यहाँ पर यह है पूरा सारी चीज़े आती थी जैसे सुगर आता था टोबैको आता था और भी बहुत सारी चीज़े आती थी तो भाई यहां पर यह चीज़े उगाई जाती थी बड़े बड़े plantation करके तो भाई plantation करने के लिए आदमी चाहिए होते हैं तो आदमी चाहिए होते हैं तो लोग यहाँ पर आएंगे कहां से काम करने के लिए और यहाँ पर यह सारे काम उगाने खेती वगरा कौन करवा रहा था यूरोप के लोग करवा रहे थे यूरोप के जो लोग थे वो करवा रहे थे लेकिन यूरोप के लोग यहाँ पर आकर काम करने के लिए तयार नहीं थे अब यहाँ पर काम करने के लिए तयार नहीं थे तो यहाँ पर फ्रांस के लोग या फिर और भी जगों के लोग क्या करते थे यहा यहां पर जो plant का मालिक है, plantation का, उसको बेज देते थे, वो यहां पर उनको जबरजस्ती खेती करवाता था, गुलामी करवाके, उनसे slavery करवाके, खेती करवाता था, और उसके बाद समान यहां पर वापस, कहां चल जाता था, यूरोप में जाकर बिक जाता था, तो इसलिए, यूरोप के बहुत सारे लोग जो थे, वो इस गुलामों के व्यापार में शामिल थे, slave trade में शामिल थे, समझ गया, और उसी की वज़र से, यहां पर जो लोग थे, यूरोप के जो व्यापारी थे, वो नहीं चाहते थे कि क्या हो, slave trade बंध हो जाए, क्योंकि यूरोप के ब लाकर यूरोप में बेचा उससे पैसा, तो भैक बहुत बड़ा business था है, ठीक है, तो कहता है, कि so this was made by a triangular slave trade between Europe, Africa and the Americas, कैसे यह चीज मैंने आपको समझा दिया, यानी यहाँ पर क्या होता था, यहाँ पर, जो यूरोप के लोग थे, यूरोप के जो व्यापारी, वो क्या करते थे, वो एक प्रकार से अफ्रीकन कोष्ट पर जाते थे, मतलब अफ्रीका में जाते थे, अफ्रीका के समुद्री किनारे पर जाते थे, जैसे यहाँ पर अगर आब लुक देखें, तो यहाँ से, यहाँ से फ्रांस से आया व्यापारी, या तो घाना में, या इधर कहीं पर किनारे पर रुका, यहां से उसने क्या किया, गुलामों को खरीदा, और उसको यहां से खरीद के ले जाकर, यहां पर जो plantation लगाने वाले लोग है, plantation क्या है आपको पता है कि भाई एक ही जगह पर बहुत सारे plants लगाए जैसे चाय की खेती या फिर जो चाय का बगान होता है कौफी का बगान होता है उसकी बात यहां पर उदारण के लिए कर सकते हैं यहां पर लाया उन गुलामों को बेच दिया गुलामों उनके द्वारा गुलामों से काम करवा के यहां पर खेती हुई खेती से मालीजे कौफी होगा या फिर चाय होगा या फिर चीनी होगा या फिर और टोबैको होगा कुछ भी होगा उस समान को लाकर यहां पर बेच दिय यहां पर बेचा मुनाफ़ा हो गया, तो इस प्रकार से यह slave trade चलता था, triangular slave trade चलता था, इस से मुनाफ़ा होता था, ठीक है, तो यहां पर, यहां पर यह जब जाते थे यह गुलाम, तो इनको बहुत बुरी स्थिती में treat किया जाता था, कैसे भाई, तो जब इनको यहां से अ जानी जहाज से, और इनको जानवरों की तरह जहाज में भर कर ठूस कर यहां पर भेजा जाता था, और जाने के दौरान कई सारे गुलाम मर भी जाते थे, क्योंकि यहां पर इनको खाना नहीं मिलता था, इनको एक प्रकार से जैसे बोड़े भरे जाते हैं न ट्रक में, वै ऐसे भरकर इनको ट्रांस्पोर्ट किया जाता था। इस वज़े से यहां पर यह जो चीज था यह बहुत बुरा एक प्रकरिक तरीके से वबस्था था। ठीक है। अब यहां पर कहता है आगे, the exploitation of slave labor made it possible to meet the growing demand in European markets for sugar, coffee and indigo। यानि कि जो यहां पर slave trade हो रहा था और slave जो काम कर रहे थे, उससे जो यहां पर खेती हो रही थी, उससे जो यूरोप था उसमें sugar, coffee, indigo जैसी चीजों की जरूरतों को पूरा किया जा रहा था। Port cities like Bodex and 90s owed their economic prosperity to flourishing slave trade. Throughout the 18th century, there was little criticism of slavery. जब 18th century चल रहा था, उस समय में यहां पर slavery को लेकर कोई बात ही नहीं, कोई विरोध नहीं कर रहा था, कोई किसी प्रकार से विरोध ही नहीं कर रहा था. The National Assembly held long debates about whether the rights of men should be extended to all French subjects, including those in the colonies. यहां पर जो National Assembly बनी, French Revolution के बाद, उसमें बहुत debate हुए, कि भाई देखो हमारे देश में हम लोग equality का principle लागू कर रहे हैं, हमारे देश में fraternity लागू हो रहा है, तो भाई, Europe, France के जो इलाके हैं, अफरीका में, जहां पर हमारा control है, क्या वहाँ पर भी ये चीज़े लागू कर दी जाए, वहाँ पर भी fraternity हो, वहाँ पर भी equality हो, लागू किया जाए, क्या, तो यहाँ पर ये चीज़े के उपर बहुत debate हुआ, लेकिन वहाँ पर कोई भी चीज़ पास नहीं हुआ, कोई भी कानून पास नहीं हुआ, कोई भी decision नहीं लिया गया, क्योंकि जो businessmen थे, जिनका income पूरी तरीके से slave trade पर depend करता था, वो लोग इसका विरोध करते, और इस क कानून को पास नहीं होने देते, इसलिए ये चीज़ नहीं किया गया, ठीका? स्लेवरी को, गुलामी को फिर से लागू कर दिया, और साथ में यहां पर, यहां पर, जो सभी लोग थे, जो व्यापारी एक प्रकार से थे, इन चीज़ों में सामिल, वो इस चीज़ को एक प्रकार से बचाना चाहते थे, मतलब कि, भाई, स्लेवरी चलता रहे, ऐसा वो ल अफ्रीकन व्यक्ति है, उसके लिए फ्रीडम क्या है भाई, उसके लिए फ्रीडम है कि वो आजाद रहे, वो अपनी मर्जी से काम करे, उसको कोई बंदिश ना हो, लेकिन एक अफ्रीकन व्यक्ति को गुलाम बनाने वाला जो फ्रांस का नागरिक है, वो कहता है कि फ्रांस का नागरी कह रहा है कि मेरी ये आजादी है कि मैं अफ्रीकन वेक्ति को गुलाम बना सकता हूँ लेकिन अफ्रीकन वेक्ति के लिए आजादी क्या है कि वो अपनी मर्जी से अपना जीवन जी सके समझ गया, ये एक प्रकार से इनका विचार था, जो गुलाम ट्रेड करते थे, उनका ये विचार था, कि भाई मेरा भी तो freedom है, मेरा freedom है कि मैं दूसरे को गुलाम बनाऊंगा, ये इनका कहना था, ठीक है आगे कहता है, यहाँ पर देखे एक word है, निग्रोज, निग्रोज क्या होता है, देखे यहाँ पर जो अफरीका के जो मूल निवासी हों, उनके लिए ये word यूज किया जाता है, लेकिन ये अच्छा शब्द नहीं है, ये उनको एक प्रकार से अपमान के रूप में कहा जाता है, ये अपमान जनक word है, समझ गए, तो यहाँ पर आगे चलकर 1848 में जाकर, जो slavery उसको finally abolish किया गया, मतलब पूरी तरीके से खतम हो गया, 1848 में जाकर, तो यहाँ पर short एक history था, आपका, किस चीज का, slavery के बारे में, अब इसके बाद यहाँ पर हमारे सामने topic है, topic number 6, topic number 6 ह and everyday life, यानि revolution का लोगों के daily जीवन पर, danic जीवन पर क्या प्रभाव पड़ा, ये चीज हमें यहाँ पर समझना है, तो यहाँ पर अगर हम लोग आगे बढ़ें, तो आगे देखते हैं कि यहाँ पर क्या कहता है, यहाँ पर कहता है कि can politics change the clothes people wear, the language they speak, और books they read, क्या politics की खाने का तरीका, खाने का तरीका, बोलने का तरीका बदला जा सकता है, तो यहाँ पर ये चीज को हमें जरा सा check करना है, तो कहता है कि the years following 1789, in France saw many such changes in the lives of men women and children, 1789 के बाद जो घटनाए हुई, उसकी वज़ा से फ्रांस में लोगों के जीवन में इसी प्रकार के बदलाव आ तरीका सभी चीजे बदल गई, the revolutionary government took it upon themselves to pass laws that would translate the ideal of liberty and equality into everyday practice, जो revolutionary सरकारे बनी 1789 के बाद, उन्होंने ये अपनी जिम्मेदारी समझा कि देखो ये काम हमको करना ही करना है, कि भाई हमें क्या करना है, equality का principle, fraternity का principle, या फिर freedom का जो principle है न, वो daily जीवन में हम लोग कैसे सामिल क कर सकते हैं, ये हमारी जिम्मेदारी है, ऐसा इन लोगों ने मान कर आगे बढ़ना शुरू किया, और उसके लिए बहुत सारे कदम उठाए, अब यहाँ पर कहता है कि कौन-कौन से कदम उठाए, क्या-क्या चीजे हुई, ये चीज हम यहाँ पर देखते हैं, और यहाँ प जैसे प्रिंसिपल को लागू करने के लिए क्या-क्या स्टेप्स उठाए, समझ गया, ये चीज सवाल बन सकता है, अब यहाँ पर देखें, तो यहाँ पर कहता है कि यानि कि 1789 में जब बैस्तिल का किला गिरा दिया गया, नैशनल असेम्बली के पास पावर आ गया, उसके बाद यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा घटना हुआ, बहुत बड़ा डिसिजन लिया गया, वो था सिंसर्शिप को खतम करना, सिंसर्शिप क्या होता है मैं आपको समझा चुका हूँ, लेकिन सौट मैं फिर से समझाता हूँ, जैसे मान लीजिए, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, तो वीडियो में मैं क्या बोलूंगा न, ये मैं खुद से decide कर रहा हूँ, यहाँ पर सरकार से मुझे पुछने के जर सकता हूं तो ये freedom है लेकिन अगर मुझे ये video बनाने के बाद सरकार के पास जाके जमा करना होता एक सरकार का आदमी check करता कि सरकार के खिलाफ ये गलत बोल रहा है या नहीं बोल रहा है सरकार को ये video पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है अगर ऐसा हो तो उसको censorship कहते हैं और France में 1789 से पहले होता था कि जो king होता था king के कुछ special करमचारी होते थे जो कि ये check करते थे कि जो भी किताब छप रहा है जो भी newspaper में लिखा गया है उसमें कोई ऐसी बात तो नहीं है ना कि जो कि राजा के खिलाफ है या फिर सरकार को पसंद नहीं है तो फिर वो चीजों को ह पहतम कर दिया गया हर व्यक्ति अपनी मन की बात अपनी मर्जी से किताब छापकर newspaper के जरीए कह सकता था कोई उसको रोकने वाला नहीं था यहाँ पर यहीं चीज कहता है कि सभी चीजों को क्या होना चाहिए था एक प्रकार से check approve करवाया जाता था king के sensors के द्वारा king के special करम आजा को गाली देना है दो मंत्री को देना है दो किसी को देना है दो कुछ भी कहना गाली देने का मतलब गाली नहीं होता है मतलब कि कोई अगर वो उसके खिलाफ मैं अपोज कर सकता हूं गाली का मतलब नहीं गाली कहीं भी allowed नहीं है आज भी allowed नहीं है और उस से में भी allowed न सकते हैं अपने बातों को कह सकते हैं उससे क्या हुआ उससे पूरे फ्रांस में निउस पेपर पंपलेट बूग प्रिंटेड पिक्चर सभी चीजों की बाढ़ हा गई जो भी लिख सकता था जिसको भी मन में भी आइडिया था वो अपने किताब च्छाप देता निउस पेप क्या नहीं है ठीक है आगे कहता है कि they all described and discussed the events and changes taking place in France फ्रांस में जो भी हो रहा था उसको वो पढ़ रहे थे देख रहे थे discuss कर रहे थे सभी चीज़े कर रहे थे सभी बाते ओपन थी हर ब्वैक्ती अपने मन की बात खुल कर कह रहा था freedom of the press also meant that the opposing view of event could be expressed अब यहाँ पर एक चीज़ है कि जब राजा कशाशन था तब censorship था यानि कि आप कोई भी event हुआ उसके खिलाफ नहीं बोल सकते हैं जैसे फ्रांस ने जाकर आउस्ट्रिया से युध लड़ लिया तो कोई भी वेक्ति ये नहीं बोल सकता है कि राजा ने गलत किया युध नहीं लड़ना चाहिए था ये नहीं बोल सकता था लेकिन अब अगर सरकार गलत भी करती है कोई event हुआ फ्रांस की सरकार जाकर आउस्ट्रिया से लड़ी लोग बोलेंगे क्यों लड़ा भाई क्यों क्या जरूवत थी नहीं लड़ना चाहिए था लोग बोल सकते हैं इस प्रकार से कोई भी घटना के खिलाफ भी अब बाते आ सकती थी each side sought to convince the others of its position through the medium of print जो भी लोग थे चाहे जैसे example हम युद कले रहे हैं फ्रांस की सरकार आउस्ट्रिया से लड़ी कुछ लोग कह रहे हैं कि हाँ युद्ध होना चाहिए कुछ लोग कह रहे हैं कि युद्ध नहीं होना चाहिए दोनों क्या करेंगे दोनों newspaper में लिखेंग दोनों किताबे निकालेंगे, pamphlet चापेंगे और लोगों के बीच में बाटेंगे तो इस प्रकार से लोगों के बीच में डिवेट होते थे कहां होते थे भाई? अब इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ें हैं तो आगे यहाँ पर कहता है कि अब यहाँ पर अलग लग तरीके से जैसे कि प्लेज लिखकर गाने लिखकर और भी तरीकों से लोगों के बीच में जो important आइडियास थे fraternity के equality के वो पचाने की कोसिस की गई और वहाँ पर उसके जरिये जो ऐसे लोग थे जो की उतने educated नहीं थे उनके मन तक भी यह ideas पहुँचाए गए अब यहाँ पर conclusion है conclusion वैसे तो आपको खुद से पढ़ना चाहिए लेकिन मैं short में इसको बता देता हूँ यहाँ पर आगे बात की गई है कि देखे 1799 में मैंने आपको बताया कि यहाँ पर power किस ने अपने हाथ में ले लिया अपने हाथ में ले ले लेकिन उस समय तक वो सिर्फ general था वो एक प्रकार से directly rule नहीं कर रहा था आगे चलकर 1804 में नेपोलियन ने खुद को emperor घोषित कर दिया फ्रांस का राजा खुद को घोषित कर दिया और उसके साथ ही अगल बगल के जितने भी European देश थे वहाँ पर वो एक प्रकार से अपना फैलाओ करने लगा मतलब कि फ्रांस की जैसे हमने देखा कि revolutionary वार चल रहे थे कि फ्रांस की सेना दूसरे देशों में जा रही थी नेपोलियन ने उसी चीज़ का फाइदा उठाया नेपोलियन बगल के देश चला गया जैसे Spain चला गया या फिर जर्मनी प्रशा के इलाके में घुस गया और भ यहां पर नेपोलियन जो था वो खुद को यूरोप का modernizer समझता था कि मैं पूरे यूरोप को modernize कर रहा हूं पूरे यूरोप को बदल रहा हूं और उसने एक प्रकार से बहुत सारी अच्छे काम भी किये थे ऐसे बहुत सारे नियम कानून लागू किये थे जिससे कि लोग इसके साथ ही और भी बहुत चीजे हुई यहां पर इसके साथ ही जो freedom का एक प्रकार का idea था वो दूसरे लोगों तक पहुँचा आगे चलकर बहुत सारी घटनाई हुई लोग सुरू में पसंद कर रहे थे बाद में उनको पसंद ही आने लगा फिर अंत में जाकर 1815 में जो democratic rights के वो French Revolution की एक legacy हैं लोग French Revolution को याद इसलिए करते हैं क्योंकि यहां से equality, fraternity या फिर right to freedom इस प्रकार के जो ideas हैं वो सामने निकल कराते हैं उससे लोग प्रभावित होते हैं और जिस समय में French Revolution हुआ उसके बाद इंडिया के लोग भी इससे काफी ज़दा प्रभावित हु जो कि France में होने वाले revolution से काफी ज़दा प्रभावित थे तो इंडिया पर भी इसका काफी ज़दा impact पड़ा था और आज भी पढ़ता है देखिए हम लोग भी यहां पर इस chapter को पढ़ रहे हैं क्यों पढ़ रहे हैं भाई क्योंकि France में कुछ ऐसा हुआ था क्या हुआ था वहां पर revolution हुआ, equality का idea, fraternity का idea, freedom का idea ये चीज़ें हमको वही से मिली हैं वैसे आप कह सकते हैं कि दूसरे दिसों में और भी पहले आ चुका था लेकिन यहां पर एक प्रकार से बहुत बड़े अस्तर पर लोग इससे प्रभावित होते हैं तो यह chapter आपका यहां पर समाप्त होता है, drained, मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, अगले chapter के साथ, तब तक के लिए good bye